नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ 8564880530 9696066089 7523864455 यही नंबर है हमारे, सिर्फ जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, studyforcivil.services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, @studyforcivils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
नमस्कार दोस्तों, study for civil services में आप लोगों का बेहद स्वागत है। आज हम UPPCS 2022 Sectional test economy पर चर्चा करेंगे। इसका मतलब है कि बेहद इंपॉर्टेंट 100 प्रश्न अर्थव्यवस्था के सेगमेंट से आज हम डिस्कशन में जो है लेकर आए हैं। देखिए, वीडियो को ध्यान से सुनिएगा। कोई भी कीवर्ड क्वेश्चन के अंदर ऐसा आएगा जो कि आपको समझाने की जरूरत है तो वो मैं क्लियर करते हुए चलूंगी। इकोनॉमिक्स आपके लिए सरल हो जाएगी किसी हद तक जब आप इस वीडियो को सुन लेंगे, क्योंकि आप समझ जाएंगे किस तरह के प्रश्न जो है पूछे जाते हैं और अगर कोई कीवर्ड आ रहा है तो उसको किस तरीके से पढ़ना चाहिए। अगर वीडियो आपको पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाइएगा, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक दीजिएगा और अगर अभी आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। एक और सूचना है आपके लिए, अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज्वाइन कर लीजिए। इंपॉर्टेंट क्विजेस जो हैं वो हमारे द्वारा इस चैनल पर चलाई जाती है। इसके अलावा आपके रिवीजन के लिए महत्वपूर्ण कुछ पिक्चर्स PDF भी यहाँ पर शेयर किए जाते हैं। दोस्तों, आप हमारे पेड ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए, आपके कंटेंट से संबंधित किसी प्रकार की समस्या का समाधान इन ग्रुप से जुड़कर हो जाएगा। सारे पुस्तकों से महत्वपूर्ण सेगमेंट को लेकर हमने जो है स्पेशलाइज्ड नोट्स बनाए हैं और अगर आप केवल इन नोट्स को बार बार पढ़ते हैं, रिवाइज करते हैं तो आपका एग्जाम क्रैक हो जाएगा, क्योंकि कुछ भी ऐसा सेक्शन जो एग्जाम में पूछा जाता है वो हमने इन नोट्स में कवर किए बिना छोड़ा नहीं है। पेड ग्रुप के बारे में ज्यादा जानकारी लेने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पर कुछ कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं, उन पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा ज्ञान सर को भी व्हाट्सएप पर आप मैसेज कर सकते हैं, आपको सारी डिटेल मिल जाएंगी। और आप देखिए, इन पेड ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, अच्छे से सारे नोट्स लीजिए, इनको प्रिंट आउट को लेकर जो है बहुत अच्छे से पढ़ाई कीजिए, बार बार रिवाइज कीजिए और जितना भी यूट्यूब चैनल पे पढ़ाया जा रहा है उसको पढ़िए। इतना अगर आप कर लेते हैं तो एग्जाम आपका देखिए क्लियर हो जाएगा। बस शर्त यही है कि आपको बार बार उसको रिवाइज करना है, बहुत अच्छे से पढ़ना है। ये तो हुई आपकी जानकारी की बात। अब देखिए, एक एक कर प्रश्नों को समझते हुए चलते हैं और इकोनॉमिक्स के 100 प्रश्नों को आज हम रिवाइज करते हैं। देखिए, जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है इसको देखते हैं। यहाँ पर सही विकल्प का आपको चयन करना है। पूछा गया है, सिर्फ वित्तीय वर्ष 2014-15 से वित्तीय वर्ष 20-21 की अवधि के दौरान आर्थिक सर्वेक्षण दो खंडों में प्रकाशित होता रहा है। तो ये बात बिल्कुल ठीक है, यानी कि 2014-15 के बाद से लेकर जो इकोनॉमिक सर्वे है वो देखिए दो पार्ट्स में या दो वॉल्यूम में जो है पब्लिश होता है। ये स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। इसके बाद बोला गया है वित्तीय वर्ष 1950-51 से 64 की अवधि के दौरान बजट के साथ आर्थिक सर्वेक्षण का प्रकाशन होता रहा है। ये भी बात ठीक है। देखिए अगर इकोनॉमिक सर्वे की बात करें तो ये एक एनुअल डॉक्यूमेंट है, एक वार्षिक जो है आप कह सकते हैं डॉक्यूमेंट है जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा जो है पब्लिश किया जाता है। लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर भी जो आपका डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर है, ठीक है, डिपार्टमेंट ऑफ क्या है, इकोनॉमिक अफेयर है, इसके द्वारा ये तैयार किया जाता है। अब ये किसकी गाइडेंस में तैयार किया जाता है, तो देखिए जो हमारे चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर होते हैं उनकी गाइडेंस में इसको प्रिपेयर किया जाता है। अगर बात करें 1950 से लेकर आपका जो है 51 की बात करें और 1964 तक, तो ये देखिए बजट के साथ ही पेश किया जाता था। 1964 में ये बजट से अलग हो गया और अब आपको पता ही है कि बजट से एक दिन पहले इसको जो है सदन में जो है प्रस्तुत किया जाता है, पार्लियामेंट में इसको रखा जाता है। तो यहाँ पर हमने देखा हमारी दोनों स्टेटमेंट ठीक थी, तो इसलिए ऑप्शन हमारा कौन सा सही हो जाएगा, सी जो है हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। पूछा गया है किस वित्तीय वर्ष में आर्थिक सर्वेक्षण में पृष्ठों की संख्या सबसे कम थी, यानी कि in which the following financial year the number of pages were least in the economic survey. देखिए अगर बात करें 21-22 की तो इसमें 413 पेजेस का जो है ये सर्वे था। 20-21 की अगर बात करें तो काफी ज्यादा था, 877 पेजेस का जो है था। अगर बात करें 1957-58 की तो केवल 38 पन्नों का ही ये सर्वे था और 1950-51 की बात करें तो 50 पन्नों का इकोनॉमिक सर्वे था। यहाँ से देखिए स्पष्ट पता चल रहा है कि जो आपका फाइनेंशियल ईयर 1957-58 था इसमें सबसे ज्यादा कम पेजेस थे, तो यही हमारा आंसर जो है हो जाएगा। तीसरा प्रश्न देखते हैं। इस बार देखिए ध्यान रखिएगा आपको गलत विकल्प का चयन जो है करना है। यहाँ पर बोला गया है फाइनेंशियल ईयर 20-21 में प्रतिदिन सड़क का जो निर्माण है वो बढ़कर 36.5 किलोमीटर रहा है और जिसमें अगर पिछले साल की तुलना में कंपैरिजन करें तो 30.4% की वृद्धि हुई है। ये बात बिल्कुल ठीक है। इस फैक्ट को ध्यान रखिएगा कि देखिए अब जो प्रतिदिन सड़क निर्माण है वो लगभग 36.5 किलोमीटर पर डे के हिसाब से हो रहा है।
इसके बाद देखिए NITI Aayog SDG India index and dashboard. इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको इस इंडेक्स के बारे में डिटेल से बताया था। तो इसमें देखिए बताया गया है कि इसमें भारत का जो समग्र स्कोर है, अगर हम देखिए बात करें कि जो कंपोजिट स्कोर है इंडिया का 19-20 में जो 60 था वो अब बढ़कर 20-21 में 66 हो गया है। तो ये स्टेटमेंट भी आपकी बिल्कुल ठीक है। देखिए एसडीजी इंडिया इंडेक्स के बारे में एक लाइन ध्यान रखिएगा, टोटल 17 एसडीजी जो हैं स्वीकार किए गए हैं वैश्विक स्तर पर, लेकिन ये जो एसडीजी इंडिया इंडेक्स है ये 17 पर नहीं कुछ ही एसडीजी पर प्रकाशित होता है। मैंने आपको पहले भी बताया था। कमेंट सेक्शन में रिप्लाई कीजिएगा कि कितने नंबर ऑफ एसडीजीज पर, कितने number of sustainable development goals पर ये इंडेक्स जो है नीति आयोग के द्वारा रिलीज किया जाता है। चूंकि यहाँ पर हमारी दोनों ही स्टेटमेंट ठीक है तो जो हमारा आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा, क्योंकि गलत पूछा है, इनमें से कोई भी गलत नहीं है। बात करते हैं प्रश्न नंबर 4 की। स्टेटमेंट देखते हैं, बोला गया है कि देखिए वित्तीय वर्ष 2021 फाइनेंशियल ईयर 2021 में पूंजीगत व्यय यानी कि कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़कर कितना हो गया है 1,55,181 करोड़ रुपए। क्या ये बात सही है? तो ये बात बिल्कुल ठीक है। उसके बाद फाइनेंशियल ईयर 21-22 में बजट को और बढ़ाकर 2,15,058 करोड़ रुपए कर दिया गया है। इतनी स्टेटमेंट तो ठीक है। अब इसके बाद देखिए जो 2016 के स्तर से 5 गुना अधिक है, ये हिस्सा गलत है क्योंकि ये 2014 के स्तर से 5 गुना अधिक है। पहली स्टेटमेंट ठीक हो गई, दूसरी गलत हो गई, तो यहाँ पर उत्तर क्या हो जाएगा, ए हमारा उत्तर हो जाएगा। बात करते हैं प्रश्न नंबर 5 की। पूछा गया है 31 दिसंबर 2021 तक बैंक ऋण में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। देखिए जो 31 दिसंबर 2021 तक बैंकों का जो आप कह सकते हैं एक तरीके से ऋण है, या फिर आप कहें कि जो आपका बैंकों का क्रेडिट है वो कितना रजिस्टर हुआ है, तो इसमें कितनी वृद्धि दर्ज हुई है, तो 9.2% की वृद्धि देखिए इसमें देखने को मिली है। दूसरा पूछा गया है वित्तीय वर्ष 21-22 के दौरान कृषि क्षेत्र में सकल मूल्य वर्धित में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज हुई है, यानी कि एग्रीकल्चर सेक्टर के ग्रॉस वैल्यू एडेड इसमें कितने परसेंटेज की ग्रोथ हुई है, ये आपसे पूछा गया है। देखिए ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कोविड के टाइम पे बाकी सारे सेक्टर जहां बहुत नेगेटिव या फिर स्लो ग्रोथ दिखा रहे थे, एग्रीकल्चर का सेक्टर एकमात्र ऐसा क्षेत्र था जो पॉजिटिव में ग्रोथ जो है दिखा रहा था, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो कितना जीवीए देखिए दिखाया है इसने, तो 3.9% का दिखाया है। तो यहाँ से जो हमारा प्रश्न है उसका उत्तर कौन सा हो जाएगा, तो बी देखिए इसका उत्तर हो जाएगा। चलते हैं छठे प्रश्न की ओर। पूछा गया है कितने आईपीओ के माध्यम से, यानी कि कितने नंबर ऑफ आईपीओ लॉन्च हुए थे, उसके माध्यम से 89,066 करोड़ रुपए जो है जुटाए गए हैं। अब यहाँ पे एक वर्ड आया है आईपीओ, इसका मतलब क्या होता है? देखिए आईपीओ का मतलब होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। जब क्या होती है, कोई प्राइवेट कंपनी, कौन सी तरह की कंपनी, जब कोई प्राइवेट कंपनी क्या करे, फर्स्ट टाइम, पहली बार क्या करे, अपनी शेयर्स को स्टॉक मार्केट में लिस्ट कर दे। कहां पर? स्टॉक मार्केट में लिस्ट कर दे, और वो अपनी जो है प्राइवेट ओनरशिप जो थी उससे ट्रांसफर करके क्या कर दे, पब्लिक ओनरशिप के लिए रख दे। तो इसको देखिए क्या बोलते हैं, आईपीओ बोलते हैं। अब बहुत ही आसान भाषा में मैं इसको आपको समझाती हूँ। कोई प्राइवेट कंपनी है, उसका पूरा का पूरा अधिकार किस पे था, उस प्राइवेट लोगों पे जिन्होंने पैसे डाल के वो कंपनी खड़ी की थी। लेकिन अब उनको क्या है, और ज्यादा पैसे की जरूरत है। वो क्या कर सकते हैं, शेयर बना देंगे अपनी कंपनी के, एक शेयर की कुछ कीमत रख देंगे और उसको जाके स्टॉक मार्केट में क्या कर देंगे, शेयरों को स्टॉक मार्केट पर लिस्ट कर देंगे कि भाई आप लोग आइए, हमारे शेयर खरीदिए, हमें पैसा मिल जाएगा, आपको कंपनी का जितने शेयर आप खरीदेंगे उतना मालिकाना हक मिल जाएगा। ठीक बात समझ गए। तो अब देखिए पहले कंपनी की ओनरशिप जहां केवल प्राइवेट थी, अब वो क्या है, पब्लिक ओनरशिप हो गई है, क्योंकि हो सकता है 500 लोग आए और 500 लोग मिलके 51% शेयर खरीद लें, तो देखिए 51% अब कुछ और लोगों के पास हो गए, तो क्या है, कंपनी की ओनरशिप बहुत सारे लोगों में हो गई। तो जब ये चीज पहली बार होती है, सिर्फ पहली बार जब होती है तो इसको इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग कहते हैं। जब ये दूसरी तीसरी बार हो तो इसको फॉलो ऑन पब्लिक ऑफरिंग कहते हैं। वो एक अलग कॉन्सेप्ट है, यहाँ पर बस ध्यान रखिएगा। प्राइवेट कंपनी के स्टॉक जब पहली बार स्टॉक मार्केट में लिस्ट होते हैं वो इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग के माध्यम से होते हैं। इतना तो आप समझ गए। अब आते हैं प्रश्न पर, कितने आईपीओ के माध्यम से 89,066 करोड़ रुपए जुटाए गए हैं? तो देखिए 75 आईपीओ जो है ऐसे लॉन्च हुए थे। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि एलआईसी के देखिए शेयर मार्केट में लॉन्च करने की योजना सरकार लाई है और इस वजह से चर्चा में है, तो जो है इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब बात करते हैं प्रश्न के दूसरे भाग की। फाइनेंशियल ईयर 21-22 अप्रैल दिसंबर में सीपीआईसी, देखिए सीपीआईसी क्या होता है, ये आपका ये होगा कंज्यूमर प्राइस, ठीक है, इंडेक्स, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। और सी का मतलब यहाँ पे क्या होता है, कंबाइंड, ठीक है, कंबाइंड में आपका सारा आ जाता है। तो पूछा गया है सीपीआईसी द्वारा मापी गई जो खुदरा मुद्रा स्फीति, रिटेल इन्फ्लेशन, वो कितने प्रतिशत है, ठीक है, क्योंकि देखिए महंगाई बढ़ रही है, रशिया और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है, खाद्य पदार्थों पर बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन आ रही है, तो इस तरह के प्रश्न पूछे जाने की संभावना है, इंपॉर्टेंट है। तो देखिए मैंने आपको बताया था आईपीओ तो लॉन्च हुए टोटल 75, और अगर मुद्रास्फीति की बात करें तो देखिए जो 21-22 की अगर मैं बात करूं तो 21-22 अप्रैल दिसंबर में कितनी है, 5.2% है।
ठीक है, 5.2% है। और 2020-21 में अगर इसी अवधि की बात करें तो 6.6% थी। हालांकि अब देखेंगे तो डाटा और बदल गया होगा, क्योंकि यहाँ पे हम अप्रैल दिसंबर की बात कर रहे हैं, है ना, और अभी तो क्या आने वाला है, अभी तो मई आने वाला है, तो थोड़ा सा उस हिसाब से ध्यान रखिएगा। यहाँ पर हमारे जो प्रश्न का उत्तर हो जाएगा वो देखिए डी हो जाएगा। ठीक है, यानी कि फिलहाल जो अप्रैल दिसंबर 2021-22 में CPIC देखें तो कितनी है, 5.2% की है। बात करते हैं सातवें प्रश्न की। पूछा गया है फाइनेंशियल ईयर 21-22 में अप्रैल से दिसंबर में खाद्य मुद्रास्फीति औसतन कितने प्रतिशत के निचले स्तर पर थी? तो देखिए उपभोक्ता खाद्य मूल्य सूचकांक द्वारा, यानी कि जो आपका फूड इन्फ्लेशन है, किसके द्वारा, कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स के द्वारा जो मापी गई खाद्य मुद्रास्फीति है वो देखिए 21-22 अप्रैल दिसंबर में औसतन 2.9%, कितना, 2.9% के निचले स्तर पर थी। तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, 31 दिसंबर 2021 तक विदेशी मुद्रा भंडार लगभग कितने अरब डॉलर के स्तर पर पहुंच गया था? यानी कि जो हमारा फॉरेक्स रिजर्व है वो कितने पर था ये आपको बताना है। तो ये देखिए था 633.6 बिलियन डॉलर। तो यहां से अगर प्रश्न का उत्तर देखेंगे तो ए जो है हमारा उत्तर हो जाएगा, क्योंकि ये इसको समराइज करके आप 634 लिख सकते हैं। ठीक है, 634 बिलियन डॉलर। आठवें प्रश्न की बात करते हैं। वित्तीय वर्ष 21-22 में ये अनुमान लगाया गया कि वित्त वर्ष 22-23 के लिए सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर कितने प्रतिशत के बीच रहेगी। और दूसरा प्रश्न पूछा गया, अप्रैल नवंबर 2021 के दौरान पूंजीगत व्यय में सालाना आधार पर कितने प्रतिशत व्यय की वृद्धि हुई है। पहले देखिए जीडीपी की बात करते हैं, तो 21-22 में ये अनुमान लगाया गया था कि जो 22-23 वाला फाइनेंशियल ईयर होगा उसमें हमारी जो जीडीपी में ग्रोथ होगी वो कितनी होगी, 8 से जो है 8.5% के बीच में होगी। ठीक है, दूसरा अगर पूछा जाए पूंजीगत व्यय यानी कि जो आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर है उसमें सालाना आधार पर कितने परसेंट की वृद्धि हुई है, तो लगभग 13.5% की वृद्धि हुई है। अब आप मुझसे पूछेंगे कि मैम ये कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है। देखिए, जब सरकार के द्वारा विकास पर, मशीनों को खरीदने पर, इक्विपमेंट को खरीदने पर, बिल्डिंग में, हेल्थ में या फिर एजुकेशन में जो पैसा खर्च किया जाता है ना, तो उसको कैपिटल एक्सपेंडिचर बोलते हैं। मोटे तौर पर आप ये समझ सकते हैं फिक्स्ड एसेट जैसे कि भूमि है ना, या फिर किसी मशीनरी में इन्वेस्टमेंट, जब ये गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है तो इसको कैपिटल एक्सपेंडिचर बोलते हैं। आज मैं जाकर कोई प्लॉट खरीद लूं तो उसका मतलब मैंने कोई कैपिटल एक्सपेंडिचर जो है किया है, लेकिन मान लीजिए मैंने आज जाके होटल में खाना खा लिया, वो कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं होगा। तो फिक्स्ड एसेट अगर उस पर खर्चा होता है तो उसको कैपिटल एक्सपेंडिचर या पूंजीगत व्यय जो है बोलते हैं। अब बात करते हैं प्रश्न की, तो देखिए जीडीपी में वृद्धि 8 से 8.5% और अगर कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करें तो 13.5%। तो यहाँ से हमारा उत्तर कौन सा हो जाएगा, सी हमारा उत्तर हो जाएगा। नाइन्थ क्वेश्चन की बात करते हैं, किस फाइनेंशियल ईयर के दौरान सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर नकारात्मक रही थी? ये तो आप गैस भी कर सकते हैं, कोविड के टाइम के आसपास ऐसा हुआ होगा। तो देखिए अगर बात करें 19-20 की तो हमारी जीडीपी में वृद्धि दर हुई थी 4% की। 20-21 के बात करें तो कोविड ने अपना कमाल दिखाया और -7.3% की ग्रोथ जो है हुई। अगर बात करें 21-22 की तो फिर से सुधार हुआ, 9.2% हो गया। और देखिए 22-23 के लिए अनुमानित है ये, है ना, अभी हुई नहीं है, अभी तो बाद में पता चलेगा ना कितनी हुई। अनुमानित है कि 8 से लेके 8.5% की ग्रोथ जो है रहेगी। तो नेगेटिव क्योंकि प्रश्न में पूछा गया है तो बी हमारा उत्तर जो है हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पूछा गया है कौन से फाइनेंशियल ईयर के दौरान राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद के 4% से भी कम का रहा है। अब आप पूछेंगे भाई ये राजकोषीय घाटा क्या होता है? देखिए इसको बोलते हैं फिस्कल डेफिसिट, ठीक है, फिस्कल डेफिसिट इसको बोलते हैं। ये होता क्या है, जो आपका टोटल एक्सपेंडिचर है, जितना आपका टोटल खर्चा हुआ है उसमें से टोटल रेवेन्यू राजस्व अगर आप घटा दें, देखिए टोटल खर्चे में से टोटल कमाई नहीं घटानी है, कमाई तो कैपिटल भी हो सकती है और रेवेन्यू भी हो सकती है, अलग कॉन्सेप्ट हो जाएगी, इतना डीप हम नहीं जाएंगे। आपको बस ध्यान रखना है क्योंकि प्रीलिम्स में पूछ लिया जाता है, जो आपका फिस्कल डेफिसिट होता है वो टोटल एक्सपेंडिचर में से अगर आप टोटल रेवेन्यू घटा देंगे और साथ में इसमें से एक्सक्लूड कर देंगे जो भी आपने उधारी ली है, उधारी आपने नहीं जोड़नी है इसके अंदर, तो जो निकल कर आएगा वो आपका फिस्कल डेफिसिट होगा। ये तो हुई फिस्कल डेफिसिट की बात। कई बार आपसे पूछ लिया जाता है रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है, तो देखिए जो आपका रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हुआ है उसमें से आपका रेवेन्यू रिसिप्ट घटा देंगे तो आपका ये आ जाएगा रेवेन्यू डेफिसिट। कई बार पूछ लिया जाता है प्राइमरी डेफिसिट, प्राथमिक घाटा क्या होता है। अगर जो आपका फिस्कल डेफिसिट था, राजकोषीय घाटा जो था, उसमें से जो आप इंटरेस्ट ब्याज चुका रहे हैं, जो आप इंटरेस्ट पेमेंट कर रहे हो, अगर उसको निकाल देंगे तो आपका प्राइमरी डेफिसिट आ जाएगा। इन फॉर्मूलाज को ध्यान रखिएगा, समझ में आते हैं तो बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है। किसी कारणवश अगर अभी समझने का मूड नहीं है तो रट लीजिए, पेपर में डायरेक्ट पूछा जाएगा, डायरेक्ट इसका आंसर कर सकते हैं। तो हम समझ गए राजकोषीय घाटा क्या होता है, टोटल खर्चे में से सरकार का रेवेन्यू निकाल दो, उधारी भी उसमें से निकाल दो, तो जो निकल कर आएगा वो राजकोषीय घाटा होता है। अब इस प्रश्न में पूछा गया 4% से कम कब रहा था, तो आइए देख लेते हैं। 18-19 में कितना रहा था, तो 3.4% रहा था।
19-20 में कितना रहा था? तो देखिए 4.6% रहा था। इसके बाद कोविड की वजह से देखिए सरकार ने बहुत ज्यादा खर्चा किया तो कितना हो गया, 9.2% हो गया। और 21-22 में फिर से सरकार ने थोड़ा संभाला तो ये 6.8% हो गया। तो 4% से कम रहा, कब रहा था? तो 18-19 में ए हमारा उत्तर हो जाएगा। चलते हैं 11वें प्रश्न पर। पूछा गया है कि फाइनेंशियल ईयर 20-21 में खाद्यान्न उत्पादन कितने मिलियन टन रहा है? तो देखिए वित्तीय वर्ष 19-20 की अगर मैं बात करूं, ध्यान रखिएगा मैं बात कर रही हूँ फाइनेंशियल ईयर 19-20 की, तो खाद्यान्न उत्पादन रहा था हमारा 297.5 मिलियन टन। अगर हम खाद्यान्न उत्पादन 20-21 के डाटे की बात करें तो ये हुआ है करीब 308.6 मिलियन टन। ठीक है, दूसरा प्रश्न में क्या पूछा गया है कि पिछले आकलन की तुलना में वित्तीय वर्ष 20-21 में खाद्यान्न उत्पादन में लगभग कितने मिलियन टन की वृद्धि हुई है? यहाँ से आप माइनस करके निकाल दीजिए, लगभग 11 बैठता है ये। ठीक है, तो उत्तर की तरफ अब चलते हैं, कौन सा हो जाएगा? तो देखिए फिलहाल तो जो खाद्यान्न उत्पादन हुआ है वो 308.6 का हुआ है। ठीक है, उसके बाद अगर उत्पादन में वृद्धि करें तो 11 मिलियन टन की वृद्धि हुई है। डी हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। 12वां प्रश्न पूछा गया है किस अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान ने वित्तीय वर्ष 22-23 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर 8% से भी कम रहने का अनुमान लगाया है। यानी कि कौन सा वो इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन था जिसने कहा भाई इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ है वो 22-23 में 8% से कम रहेगी। अब देखते हैं, विश्व बैंक ने कहा कि भारत की जीडीपी वृद्धि दर अनुमानित है भाई 8.7% रहेगी। एशियाई विकास बैंक, इन्होंने कहा 7.5% पर रहने का हमारा जो है अनुमान है। अगर विश्व आर्थिक आउटलुक, ठीक है, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक की बात करें तो इन्होंने कितनी 9% कही है। और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की अगर हम बात करें आईएमएफ की, ठीक है, तो इन्होंने देखिए एक अलग डाटा जो है दिया है। यहाँ से अगर हम उत्तर निकालें तो 8% से कम रहना किसने बताया है? तो हमने देखा वर्ल्ड जो एशियाई विकास बैंक है इन्होंने 7.5% जो है कहा है और ये 8% से कम है, तो यही हमारा जो है उत्तर हो जाएगा। 13वां प्रश्न, इस बार जो है गलत विकल्प का चयन करना है। बोला गया है अप्रैल नवंबर 21 के दौरान केंद्र सरकार की जो राजस्व प्राप्तियां थी, कौन सी रेवेन्यू रिसिप्ट जिनके बारे में मैंने आपको भी समझाया था, इनमें लगभग 69% की जो है वृद्धि हुई है। तो ये गलत स्टेटमेंट है क्योंकि सरकार की रेवेन्यू रिसिप्ट में 67.2% की जो है वृद्धि हुई है। दूसरी स्टेटमेंट, अप्रैल नवंबर 2021 के दौरान सकल कर राजस्व में 50% से अधिक की वृद्धि दर्ज हुई है। ठीक है, अगर सकल कर राजस्व यानी कि क्या आपका ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू, उसमें 50% से अधिक की वृद्धि दर्ज हुई है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। गलत विकल्प पूछा है, पहली स्टेटमेंट गलत है तो ए हमारा आंसर हो जाएगा।
अब देखिए 14वें प्रश्न की ओर चलते हैं। सही विकल्प का जो है आपको यहाँ पर चयन करना है। क्या पूछा गया है? एससीबी। एससीबी पहले तो मतलब समझ लेते हैं एससीबी का क्या होता है, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक, इनको देखिए एससीबी भी बोलते हैं। ठीक है, थोड़ा सा स्क्रीन को मैं जूम कर लेती हूँ, आपको देखने में सुविधा रहेगी। तो शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक एससीबी, इनका सकल एनपीए, एनपीए मतलब नॉन परफॉर्मिंग एसेट, वो एसेट जो अभी परफॉर्म नहीं कर रहा है, जिसपे ना ब्याज वापस आ रहा है ना मूल वापस आ रहा है। तो 2017-18 में जहां वो 11.2% था, सितंबर 2021 में घटकर 6.9% हो गया है। तो ये बात ठीक है, हाँ भाई एनपीए में थोड़ा सा काम तो हुआ है, आरबीआई सख्त हो रही है। उसके बाद अगर बात करें शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक का शुद्ध एनपीए, यानी कि जो आपका नेट नॉन परफॉर्मिंग एसेट है, वो देखिए वित्तीय वर्ष 2017-18 के 6% की तुलना में सितंबर 2021 में घटकर 2.2% हो गया है। ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल ठीक है। सही विकल्प का चयन करना है, सी हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। अप्रैल दिसंबर, 15वां क्वेश्चन है, 21 के दौरान, अप्रैल दिसंबर 21 के दौरान थोक मूल्य सूचकांक बढ़कर कितने प्रतिशत हो गया, यानी कि जो आपका WPI है ना, होलसेल प्राइस इंडेक्स, ये बढ़कर कितना हो गया है, तो ये 12.5% देखिए हो गया है। काफी महंगाई जो है हमारी थोक स्तर पर चल रही है। उसके बाद देखिए सितंबर 2021 में एससीबी का, किसका, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक का पूंजी जोखिम भारित परिसंपत्ति अनुपात बढ़कर कितने प्रतिशत हो गया है। बड़ा भाई मुश्किल सा नाम मैंने बोल दिया है, क्या बोलते हैं इसको, capital to risk weighted asset ratio. इसको देखिए कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो CAR भी कहा जाता है। ये क्या होता है, एक बैंक के कैपिटल के ऊपर कितना रिस्क है, भाई बैंक ने जितना कर्जा दे रखा है वो उसमें कितना रिस्क है, कितना वापस आएगा, कितना डूब जाएगा, इस सब की देखिए एक कैलकुलेशन की जाती है। और कितना रिस्क है और कितना अभी आपके पास कैपिटल है, इसका जब रेशियो निकालते हैं तो इसको CAR capital adequacy ratio या फिर capital to risk weighted asset ratio या फिर पूंजी जोखिम भारांक परिसंपत्ति अनुपात कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। तो ये बढ़कर कितने प्रतिशत हो गया है आपको बताना है। तो ये देखिए बढ़कर हो गया है आपका 13% जो था 13-14 में था, और अभी सितंबर 2021 में 16.54% जो है हो गया है। ठीक है, तो अब यहाँ से देखिए उत्तर निकाल लेते हैं, इसका हमारा हो जाएगा उत्तर डी।
12.5% तो क्या हुई WPI, और हमारा CAR capital adequacy ratio बढ़कर कितने हो गया है, तो लगभग 16.5% तो 17% लगभग आप बोल सकते हो, तो डी उत्तर हो जाएगा। 16वें प्रश्न की बात करते हैं। सितंबर 2021 तक नई पेंशन योजना और अटल पेंशन योजना के अंतर्गत कुल कितने ग्राहक जो हैं जोड़े गए हैं। देखिए इन दोनों ही योजनाओं के अंतर्गत अगर सितंबर 2020 तक की बात करें तो 374.32 लाख कस्टमर्स जुड़े थे। लेकिन अगर सितंबर, ये कब का डाटा है, 2020 का, लेकिन अगर 2021 के डाटा की बात की जाए तो ये बढ़कर कितने हो गए हैं, ये देखिए 463 लाख लोग जो हैं अब इससे जुड़ गए हैं। दूसरा पूछा गया है नई पेंशन योजना अटल पेंशन योजना के अंतर्गत जोड़े गए कुल ग्राहक जो हैं इनमें कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है, आप निकाल भी सकते हैं, है ना, परसेंटेज का अगर आपको करना आता है। मैं बता भी देती हूँ कि लगभग 23.7 है ना, 23.7% की वृद्धि जो है दर्ज हुई है। तो यहाँ से उत्तर कौन सा हो जाएगा हमारा, सी हमारा उत्तर हो जाएगा। 17वां क्वेश्चन, सितंबर 2020 से सितंबर 2021 की अवधि के दौरान जो नई पेंशन योजना है उसके अंतर्गत कुल अंशदानों में 29% से अधिक की वृद्धि जो है दर्ज की गई है। तो ये बात सही है। अब पूछा गया है इसके अंतर्गत योगदान में सबसे कम वृद्धि निम्नलिखित में से किसमें दर्ज की गई है। देखिए कॉर्पोरेट सेक्टर में लगभग 42.13% की वृद्धि जो है दर्ज हुई है। APY है ना, इसके अंदर 38.78% की वृद्धि दर्ज हुई है। राज्य सरकार क्षेत्र 28.90 और केंद्र सरकार क्षेत्र तो 22.04%। तो यहाँ से अगर आप देखेंगे कि जो पूछा गया है प्रश्न में, वो पूछा गया है सबसे कम वृद्धि निम्नलिखित में से किसमें दर्ज की गई है। तो अब हम अपने डाटा से निकाल लेते हैं, हमारा जो है आंसर हो जाएगा, क्योंकि केंद्र सरकार क्षेत्र के द्वारा 22.4% की वृद्धि जो है देखी गई है। इसके बाद बात करते हैं 18वें प्रश्न की, कौन सा राज्य अटल पेंशन योजना के अंतर्गत सबसे अधिक खातों की संख्या वाला तीसरा सबसे बड़ा राज्य है? थर्ड नंबर पे पूछा गया है। तो देखिए अटल पेंशन योजना के अंतर्गत जो संबंधित राज्य और उनके खाते हैं ये मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले बात करते हैं यूपी की, इसके अंदर है 51.99 लाख खाते। उसके बाद देखिए बात करते हैं बिहार की, इसमें है करीब 32.7 लाख खाते, ठीक है। इसके बाद देखिए पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल की अगर बात करूं तो कितने खाते हैं, 27.6 लाख हैं। उसके बाद महाराष्ट्र की बात करूं तो 26.8 है और तमिलनाडु में देखा जाए तो 25.5 है। तो यहाँ से देखिए तीसरा सबसे बड़ा राज्य आपको कौन सा पता चल रहा है, तो वेस्ट बंगाल पता चल रहा है। तो उत्तर भी कौन सा हो जाएगा, बी, पश्चिम बंगाल हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न, इस बार देखिए गलत विकल्प का चयन आपको करना है।
पीएम गति शक्ति योजना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं एक्सपेक्ट कर रही हूँ एक प्रश्न जो है इससे आ सकता है, तो इसको थोड़ा ध्यान से पढ़ लीजिएगा। तो पीएम गति शक्ति योजना के तहत वित्तीय वर्ष 22-23 में राष्ट्रीय राजमार्ग नेटवर्क को 25,000 किलोमीटर तक विस्तारित किया जाएगा। ये बात बिल्कुल ठीक है, ये पीएम गति शक्ति का एक तरीके से आप कह सकते हो गोल है। फिर बोला गया है अगले 3 सालों में यात्रियों के लिए उच्च दक्षता और बेहतर सुविधाओं वाली 300 नई पीढ़ी की वंदे मातरम ट्रेन जो है विकसित की जाएंगी। देखिए नई पीढ़ी की वंदे मातरम ट्रेन तो विकसित की जाएंगी, लेकिन ये 300 नहीं 400 की जाएंगी। तो ये वाली स्टेटमेंट गलत हो गई, गलत विकल्प का चयन करना था, दूसरी गलत है तो बी हमारा आंसर हो जाएगा। बात करते हैं 20वें प्रश्न की, ध्यान से पढ़िएगा, ओके। निम्नलिखित में से कौन सा bank national asset reconstruction company limited, यानी कि आपका क्या है, national asset reconstruction company limited का स्पॉन्सर है, प्रायोजक है, और साथ में जो इसने इसमें स्पॉन्सरशिप ली है तो कितने परसेंट की साझेदारी जो है की है। देखिए ये जो आपका national asset reconstruction company limited है, इसका एक दूसरा नाम है बैड बैंक, बुरा बैंक। अब ये बेचारा बुरा बैंक क्यों है? देखिए बैंकों के पास जो लोन पड़ा है, जो एनपीए पड़ा है, जिसका जो है उगाई हो ही नहीं पा रही है, उस सारे स्ट्रेस एसेट को जो है कमर्शियल बैंकों के इस बैड बैंक को दे दिया जाएगा और ये जो है अब उसका अता पता निकालेगा, ये उसकी उगाई करेगा। तो ध्यान रखिएगा NARCL क्या है, एक बैड बैंक है जो कि कमर्शियल बैंक के स्ट्रेस्ड एसेट को टेक ओवर करेगा और डिस्पोज करेगा। इसमें इसकी स्थापना कब की गई? जुलाई 2021 में की गई। इसका जो कामकाज होगा वो जो सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक है उनके स्वामित्व में होगा। केनरा बैंक इसका सबसे बड़ा प्रायोजक है, लीड स्पॉन्सर है और इसकी शेयरधारिता लगभग 12% है। तो यहाँ से उत्तर क्या हो जाएगा? ए हमारा उत्तर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलते हैं 21वें प्रश्न की ओर। India debt resolution company limited ने निजी क्षेत्र के बैंकों के पास न्यूनतम कितने प्रतिशत स्वामित्व था? देखिए ये डेट नहीं है, ये डेप्ट है, है ना, ये ध्यान रखिएगा, क्या है ये, डेप्ट है। तो बात करते हैं कि India debt resolution company limited को देखिए 2021 में क्या इनकॉर्पोरेट किया गया था। इसमें 51% स्वामित्व जो है, कितना, 51% स्वामित्व जो है वो निजी बैंकों के पास, प्राइवेट बैंकों के पास है, और बाकी का जो 49% बचता है वो किसके पास, पब्लिक, सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के पास है। तो यहाँ से देखिए प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा कि सर्वाधिक प्रतिशत किसके पास है। तो देखिए सबसे यहाँ पर 43 निजी क्षेत्र के बैंक गलत है, 44, ठीक है, उसके बाद सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक ये भी गलत है, 45 और निजी क्षेत्र के बैंक ये भी गलत है। तो न्यूनतम कितने प्रतिशत का स्वामित्व था?
तो देखिए ये कम से कम 49% हो जाता है और सबसे ज्यादा कितना है, 51% है। किसके पास है, निजी क्षेत्र की कंपनी के पास। तो एक भी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट इंफॉर्मेशन मैच नहीं कर रहा है, तो डी जो है हमारा आंसर हो जाएगा। बात करते हैं 22वें प्रश्न की। गलत विकल्प का चयन आपको करना है। यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यानी कि यूपीआई, इन्होंने वर्तमान में लेन देन की मात्रा के मामले में देखिए ये देश की सबसे बड़ी खुदरा भुगतान प्रणाली है, यानी कि unified payment interface is currently the largest retail payment system in the country in terms of transaction volume. किसकी मात्रा के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये बात बिल्कुल सही हो जाएगी। दूसरा प्रश्न क्या है, सिंगापुर हाल ही में क्यूआर कोड के लिए यूपीआई मानकों को अपनाने वाला पहला देश बन गया है। देखिए कोई डेवलप्ड कंट्री ऐसा करेगी इसके चांस कम है, लेकिन कोई डेवलपिंग कंट्री ऐसा करेगी ये हो जाता है। तो अगर आप एक इंटेलिजेंट गेस भी लगाना चाहे तो भी स्टेटमेंट गलत हो जाता है। सही उत्तर भी मैं आपको बता देती हूँ। देखिए भूटान जो है क्यूआर कोड के लिए यूपीआई के मानकों को अपनाने वाला पहला देश बन गया है। अब क्योंकि गलत विकल्प पूछा गया है, दूसरा गलत है, तो बी हमारा उत्तर हो जाएगा। बात करते हैं 23वें प्रश्न की। निम्नलिखित में से कौन सा कारक भारतीय रिजर्व बैंक के डिजिटल भुगतान सूचकांक में सबसे अधिक योगदान देता है? तो सबसे पहले तो जो आरबीआई का डिजिटल भुगतान सूचकांक है इसके बारे में ही बात कर लेते हैं। ठीक है, देखिए जो ये आरबीआई का सूचकांक है ये पूरे देश में भुगतान का कितना डिजिटलीकरण हुआ है उसके बारे में बताता है। ठीक है, नाम से ही पता चल रहा है डिजिटल भुगतान सूचकांक, यानी कि पेमेंट का डिजिटलाइजेशन, इसके बारे में ये बताता है। अब ये इंडेक्स जो है कुछ मानकों के ऊपर रिलीज होता होगा, कुछ पैमाने होंगे। कौन कौन से हैं? पहला तो है पेमेंट अनेबलर्स। पेमेंट अनेबलर्स जो है इसका जो परसेंटेज है इस पूरे इंडेक्स में वो 25% है। उसके बाद पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डिमांड, ये डिमांड साइड का ये फैक्टर है, ये देखिए 10% है इसकी वेटेज। उसके बाद पेमेंट परफॉर्मेंस, पेमेंट परफॉर्मेंस का 45% इसके अंदर योगदान है। उपभोक्ता केंद्रिता इसका 5% जो है योगदान है। इसके अलावा देखिए मैंने आपको डिमांड साइड का फैक्टर दिखा दिया, सॉरी सब, हाँ, तो अब एक सप्लाई साइड का भी फैक्टर होगा, तो पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर ये सप्लाई साइड का फैक्टर है, उसका 15% का योगदान है। यानी कि टोटल 5 मानकों पर ये इंडेक्स निकलता है, पांचों के नाम आपको याद होने चाहिए। अच्छा, सबसे ज्यादा योगदान किसका है? तो 45% वाला, यानी कि पेमेंट परफॉर्मेंस सी, यही आपका आंसर भी हो जाएगा। बात करते हैं 24वें प्रश्न की। पूछा गया है क्या डिजिटल भुगतान समाधान ई रूपी के संचालन के लिए इंटरनेट कनेक्शन की आवश्यकता होती है? और पूछा है क्या इसके लिए बैंक खाते की आवश्यकता होती है? देखिए इसके कॉन्सेप्ट समझते हैं।
ई रूपी दरअसल और कुछ नहीं है, क्या है, एक वाउचर है। मान लीजिए मेरे पास एक वाउचर है कि भाई आप पीवीआर में जाके एक मूवी देख सकते हैं, वो वाउचर मैंने आपको दे दिया, आपने वो वाउचर जाके पीवीआर वाले को दिखा दिया, पीवीआर वाले ने आपको पिक्चर देखने दी। क्या आपको किसी भी तरह के बैंक खाते की, इंटरनेट कनेक्शन की या फिर किसी प्रकार के पैसे की आवश्यकता पड़ी? जी नहीं। अब इसी वाउचर का मान लीजिए आपके पास डिजिटल रूप है, डिजिटल रूप में मैंने आपको क्या किया, आपके मोबाइल पर या तो QR code भेज दिया या फिर मैंने आपके मोबाइल पर एक जो है नंबर और के डिजिट्स की जो है एक श्रृंखला भेज दी, कोड भेज दिया। मैंने आपको कहा पीवीआर में जाइएगा, या तो ये QR code दिखा दीजिएगा या ये नंबर दिखा दीजिएगा, वो इससे मैच कर लेंगे, उनको पता चल जाएगा आपके पास कौन सी मूवी का वाउचर है, तो आप मूवी देख लोगे। तो बिल्कुल यही काम ई रूपी करता है। ई रूपी एक डिजिटल वाउचर है जो आपके बेसिक फीचर फोन पे भी काम करता है। सरकार वाउचर को जो है जरूरतमंद लोगों को दे देती है। जैसे मान लीजिए किसी को अस्पताल में इलाज कराना है, सरकार ने उसको वाउचर दे दिया, वो हॉस्पिटल में गया, उसने वाउचर दिखाया, सामने वाले ने मैच किया, मैच हो गया, आपको कोई पैसा नहीं देना है, कोई ट्रांजैक्शन नहीं है, कोई स्मार्टफोन की जरूरत, कोई इंटरनेट कनेक्शन की जरूरत नहीं है, आपका इलाज हो जाएगा। ये वाउचर एक टाइम में एक ही चीज के लिए काम करता है, ये ध्यान रखना, वन टाइम होता है, ऐसा नहीं कि एक ही वाउचर को दिखा के आप बार बार मूवी देख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से हमारा देखिए प्रश्न का उत्तर आ जाएगा। इंटरनेट कनेक्शन की आवश्यकता होती है? नहीं। क्या बैंक खाते की आवश्यकता होती है? नहीं। तो यहाँ से देखिए हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, 24वें का आंसर हो जाएगा डी। इसी तरह कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करके पढ़ेंगे तो रटने की आवश्यकता नहीं बचेगी, आसानी से चीजें तैयार हो जाएगी। बात करते हैं 25वें प्रश्न की। गलत विकल्प का आपको चयन करना है। भारत में 2001 में बीमा व्यापन यानी कि इंश्योरेंस पेनिट्रेशन वो 2.7% था और अब ये बढ़कर 2020 में कितना 4.2% हो गया है। ठीक है जी। अब आप पूछेंगे मैम अब ये बीमा व्यापन इंश्योरेंस पेनिट्रेशन क्या है? देखिए जब आपकी जो जीडीपी है उसके अंदर जो इंश्योरेंस का प्रीमियम है ये कितना योगदान कर रहा है। मान लीजिए जीडीपी है आपकी 100 बिलियन डॉलर की, ठीक है। अब इस 100 बिलियन डॉलर की जीडीपी में जो आप इंश्योरेंस का प्रीमियम भर रहे हैं सब लोग मिलके, ये 10 बिलियन डॉलर का जो है योगदान देता है। तो इसका मतलब आपके यहाँ जो इंश्योरेंस पेनिट्रेशन है वो कितना है, 10% है, ठीक है। तो किसी जीडीपी में इंश्योरेंस कितना जो है योगदान दे रहा है, इसका अगर आप रेशो निकालते हो तो वो इंश्योरेंस पेनिट्रेशन कहलाता है।
तो अब स्टेटमेंट की बात करें तो पहली स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, ये 4.2% हो गया है। दूसरी स्टेटमेंट, 2020 में भारत में जीवन बीमा के लिए बीमा घनत्व इंश्योरेंस डेंसिटी $59 था, गैर जीवन बीमा के लिए बीमा घनत्व $19 था, जो कि वैश्विक मानकों से बहुत कम है। ये स्टेटमेंट भी ठीक है। अब बात करते हैं इंश्योरेंस डेंसिटी क्या है। देखिए कितना इंश्योरेंस प्रीमियम है और टोटल नंबर ऑफ पॉपुलेशन कितनी है, यानी कि कितने तो लोग हैं और कितना प्रीमियम भर रहे हैं, इसका जब आप रेशो निकालोगे तो आपको इंश्योरेंस डेंसिटी पता चल जाएगी। और भारत में ये जो ग्लोबल स्टैंडर्ड्स हैं उसके कंपैरिजन में बहुत ज्यादा कम है। तो यहाँ से वो उत्तर निकाल लीजिए, तो डी हमारा हो जाएगा आंसर, क्योंकि गलत विकल्प पूछा गया है तो डी उत्तर हो जाएगा। ठीक है, कॉन्सेप्ट्स को ध्यान में रखिएगा क्योंकि स्टेटमेंट के रूप में कभी भी पूछ सकता है आपसे कि भाई इंश्योरेंस डेंसिटी क्या होती है, तो ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की। देखिए आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के आंकड़ों के अनुसार टॉप के 6 कृषि निर्यात उत्पादों में से तीसरा निर्यात उत्पाद और पांचवा निर्यात उत्पाद का चयन कीजिए। यानी कि भाई सर्वे ने आपको 6 टॉप आइटम बताए हैं जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट में आ रहे हैं, आपको उसमें से तीसरे नंबर वाला और पांचवें नंबर वाला बताना है। पहले तो टॉप 6 कौन कौन से हैं इनकी बात कर लेते हैं। देखिए सबसे ऊपर जो आ रहे हैं फर्स्ट नंबर पर वो तो है समुद्री उत्पाद, मराइन प्रोडक्ट्स, ध्यान रखिएगा। नंबर 2 पे आ रहा है चावल, राइस, ध्यान रखिएगा बासमती के अलावा है। तीसरे नंबर पर मसाले हैं, स्पाइसेस है। चौथे नंबर पर देखिए चीनी है, हम मीठा खाते भी ज्यादा हैं और खिलाते भी ज्यादा हैं। उसके बाद देखिए चौथा नंबर हो गया। पांचवें नंबर की बात करें तो ये भैंस का मांस है, ठीक है, भैंस का मांस है, बुफेलो मीट है। अब यहाँ से प्रश्न का उत्तर निकालते हैं। अच्छा छठा भी मैं बता देती हूँ, चावल है, कौन से वाले, इस बार बासमती वाले। अब यहाँ से देखिए पांचवें नंबर का पूछा है, पहले तीसरे नंबर का पूछा है तो मसाले हो जाएगा, फिर उसके बाद पांचवें नंबर का पूछा है तो बुफेलो मीट हो जाएगा। तो हमारा आंसर कौन कौन सा निकल जाएगा, यानी कि फर्स्ट, पहला तो आप समझिए कौन सा है, पहले तो आपका है ये तीसरे नंबर पर वाला, और फिर कौन सा है आपका फर्स्ट नंबर वाला, यानी कि पहले आना चाहिए 5 और फिर आना चाहिए 1। तो यहाँ पर देखिए ये जो लिखे गए हैं ये है तो ठीक, लेकिन यहाँ पे आना चाहिए था 5 एंड 1, इसी तरह क्या आना चाहिए था 6 एंड 2, तो ये होना चाहिए था, लेकिन आप समझ गए हैं। तो यहाँ से हमारा जो आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, पहला मसाला है, दूसरा भैंस का मांस है, तो हमारा जो आंसर है वो हो जाएगा ए।
ठीक है, अब बात करते हैं 27वें प्रश्न की। पूछा गया है कौन सा क्षेत्र सर्वाधिक एफडीआई, एफडीआई मतलब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, इक्विटी अंतर्वाह यानी कि आपका इक्विटी इनफ्लो, ठीक है, करने वाले टॉप के 4 क्षेत्रों के अंतर्गत नहीं आता। यानी कि 4 सेक्टर ऐसे हैं जिसमें एफडीआई खूब बढ़िया तरह आ रहा है। आपको बताना है कौन से वाला नहीं है। पहले टॉप के 4 देख लेते हैं। फर्स्ट नंबर पे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर, दूसरे नंबर पे है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, तीसरे नंबर पर है सेवा क्षेत्र यानी कि सर्विस सेक्टर, और चौथे नंबर पर है ट्रेडिंग। अब देखिए यहाँ पर जो दूरसंचार दिया गया है, क्या इसका नाम मैंने बोला? जी नहीं, ये दरअसल 5वें नंबर पर आता है, तो सी इसका आंसर हो जाएगा। बात करते हैं 28वें प्रश्न की। पूछा गया है इकोनॉमिक सर्वे 21-22 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र नॉमिनल सकल मूल्य वर्धित यानी कि नॉमिनल जीवीए में सबसे कम हिस्सेदारी का जो है योगदान देता है। और पूछा गया है 21-22 में पहला अग्रिम अनुमान, इसके बारे में आपको बताना है। तो देखिए जो खनन और उत्खनन है, माइनिंग और क्वेरिंग है, ये दरअसल नॉमिनल जीवीए में सबसे कम हिस्सेदारी देता है, यही आंसर हो जाएगा। फैक्ट है प्योर। 29 क्वेश्चन, आर्थिक सर्वेक्षण 21-22 के अनुसार नॉमिनल ग्रॉस वैल्यू एडेड में निम्नलिखित में से कौन सी सेवाओं का योगदान 16% से कम है? इस बार सर्विस का पूछा हुआ है। अब देखिए बात करते हैं, तो अगर आप देखें सेवाओं के अंदर तो सबसे ज्यादा योगदान जो है वो है व्यापार, होटल, परिवहन, संचार और प्रसारण से संबंधित सेवाओं का। इसके बाद देखिए वित्तीय, रियल एस्टेट, पेशेवर सेवाएं, इनका भी अच्छा खासा योगदान है, 20% के लगभग है। व्यापार, होटल का 17% के लगभग है। जो लोक प्रशासन, रक्षा और अन्य सेवाएं हैं, इनका देखिए 15% के ही लगभग है, इनका कम है। तो यहाँ पे हमारा उत्तर भी कौन सा हो जाएगा, सी जो है हमारा उत्तर हो जाएगा। बात करते हैं तीसरे प्रश्न की। निम्नलिखित में से किस संस्था ने वित्तीय वर्ष 22-23 के लिए भारत के सकल घरेलू उत्पाद डिफ्लेटर को 3 से 3.5% पर अनुमानित किया है? सबसे पहले तो बात करते हैं ये जो जीडीपी डिफ्लेटर भैया आप बता रहे हो ये क्या है। देखिए महंगाई का मेजर करने में ये जीडीपी डिफ्लेटर काम आता है। ये क्या बताता है कि किसी अर्थव्यवस्था में जो गुड्स और सर्विस प्रोड्यूस हुए हैं उनके प्राइस में क्या चेंज आया है। तो महंगाई का मेजर करने का एक तरीका होता है जीडीपी डिफ्लेटर, ये आप समझ गए। अब बात करते हैं कि किसने ये अनुमान किया था। तो देखिए जो सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय है, ministry of statistics and programme implementation, उन्होंने ये अनुमान जो है किया था। तो उत्तर हमारा सी हो जाएगा।
31वें प्रश्न की ओर चलते हैं। राहत प्रदान करने और घरेलू खाद्य तेलों की कीमतों में और वृद्धि को रोकने के लिए किसने कच्चे पाम तेल के लिए कृषि उपकर को 7.5% से घटाकर 5% कर दिया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। तो देखिए ये किसने किया है, ये ना इन्होंने किया है, ना इन्होंने किया है, ना इन्होंने किया है, ये दरअसल आपका किया है केंद्र सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट का ये फैसला था कि भाई कच्चे पाम तेल के लिए जो हम एग्रीकल्चर सेस लगा रहे हैं क्रूड पाम ऑयल पर, वो 7.5% से घटाकर 5% कर देते। इनमें से कोई नहीं, आपका आंसर हो जाएगा। 32वां प्रश्न, गलत विकल्प का आपको जो है चयन करना है। State Bank of India research report EcoRep ने फाइनेंशियल ईयर 21-22 के लिए भारत की सकल घरेलू उत्पाद वृद्धि दर को संशोधित करके 8.8% कर दिया है। सही बात है। मूडीज ने चालू वर्ष 2022 में भारत के आर्थिक विकास के अनुमान को संशोधित कर दिया है। पहले कितना बताते भाई, 7% ही होगा, अब कह रहे नहीं 9.5% तक जा सकता है। ये बात भी बिल्कुल ठीक है। तो क्योंकि गलत विकल्प पूछा है, इनमें से कोई भी गलत नहीं है, तो डी हमारा उत्तर हो जाएगा। 33 प्रश्न, इस बार आपको सही विकल्प बताना है। 25 फरवरी से चरणबद्ध तरीके से T+1 stock निपटान तंत्र को लागू करने वाला भारत चीन और अमेरिका के बाद तीसरा देश बन गया है। तो ये गलत बात है। भारत देखिए चीन के बाद दूसरा देश सेकंड नंबर पर बन गया, फर्स्ट नंबर पर कौन है, चीन है, तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद पूछा गया है दूसरा स्टेटमेंट, 1 मार्च 2022 को सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विस लिमिटेड, क्या है, central depository service limited CDSL, इन्होंने घोषणा की है अब इसके पास 6 करोड़ से भी ज्यादा सक्रिय डीमैट खाते हैं। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, क्योंकि सही पूछा गया था, स्टेटमेंट 2 सही है, बी हमारा उत्तर हो जाएगा। 34वां प्रश्न, हाल ही में यूनिवर्सल पेमेंट इंटरफेस तंत्र के माध्यम से सार्वजनिक ऋण प्रतिभूतियों को जारी करने में आवेदन करने वाले खुदरा निवेशकों के लिए जो निवेश सीमा थी वो पहले 2 लाख रुपए थी, अब उसको बढ़ाकर कितना कर दिया है निवेशकों, और साथ में ये ऐसा किसने कर दिया है। तो देखिए अगर बात हो रही है कि प्रतिभूतियों में इन्वेस्टमेंट की, तो ये जो अगर सिक्योरिटी मार्केट, डेप्ट सिक्योरिटी मार्केट की बात हो रही तो सेबी ने ही कुछ किया होगा, तो सेबी आप तो एक आंसर लिख सकते हैं। दूसरा क्या है, पहले निवेश की सीमा 2 लाख रुपए थी, अब बढ़ा के कितनी 5 लाख रुपए कर दी है। ये तो आप समझ गए। अब यहाँ पर दोबारा देखिए किस चीज में, सार्वजनिक ऋण प्रतिभूतियां, यानी कि जो आपकी पब्लिक डेब्ट सिक्योरिटीज थी उसमें अब क्या है, जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो क्या कर सकते हैं, 5 लाख तक जो है प्रतिभूतियों को जारी करने के लिए आवेदन कर सकते हैं। खुदरा निवेशकों को देखिए ज्यादा अमाउंट की परमिशन अब मिल गई है। तो यहाँ से देखिए 34वें क्वेश्चन का आंसर कौन सा हो जाएगा, ए हो जाएगा।
35वां प्रश्न देखते हैं, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड ने हाल ही में वित्तीय वर्ष 21-22 के लिए भविष्य निधि जमा पर ब्याज दर को घटाकर 8.1% कर दिया है। ठीक है, तो ये देखिए गलत है, क्योंकि ऐसा किसने किया है? ऐसा कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने किया है, ना कि नेशनल सिक्योरिटीज वालों ने। किसने किया है? कर्मचारी भविष्य निधि संगठन पर, क्योंकि अगर भविष्य निधि की बात हो रही है तो यही होगा, यानी कि कौन होगा आपका, तो जो आपका EPFO है, ठीक है, ये इसको क्या बोलते हैं? Employees provident fund organisation. दूसरी statement, rating agency Morgan Stanley ने वित्त वर्ष 22-23 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर के अनुमान को 0.5% घटाकर 7.9% कर दिया। ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। गलत विकल्प का चयन करना है, ए हमारा आंसर हो जाएगा। 36वें प्रश्न की बात करते हैं, अगेन आपको गलत विकल्प बताना है। घरेलू रेटिंग एजेंसी क्या नाम है, क्रिसिल, उन्होंने इकोनॉमिक सर्वे में अनुमानित जो 8.5% की तुलना में वित्तीय वर्ष 2023 के लिए वास्तविक जीडीपी विकास अनुमान को 7.8 पर बरकरार रखा है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। उन्होंने कहा भाई आप 8.5% कह रहे हो, ठीक है, हमें 7.8 लग रहा है। सेकंड ऑप्शन देखते हैं, वस्तु एवं सेवा कर संग्रह ने हाल ही में फरवरी 2022 में पांचवी बार 1.25 लाख करोड़ रुपए का 1.30 लाख करोड़ रुपीस का आंकड़ा जो है पार किया है। ये बात भी बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमारा गलत कोई भी नहीं है, तो डी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं, निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करें। भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी जो कमेटी है उसने 10वीं बार रेपो रेट को 3.5% पे अपरिवर्तित रखा है, तो ये गलत बात हो जाएगा। दरअसल रेपो रेट 4% था और पिछले 10 बार से वो 4% पर ही इसको अनचेंज रख रहे हैं। बात करते हैं मौद्रिक नीति समिति की, मॉनेटरी जो आपकी जो कमेटी है, पॉलिसी कमेटी। देखिए भारत सरकार के द्वारा 2016 में जो आरबीआई एक्ट था उसमें संशोधन करके, कब 2016 में संशोधन करके ब्याज दर के निर्धारण के लिए, इंटरेस्ट रेट को कंट्रोल करने के लिए, ट्रांसपेरेंसी उसके अंदर लाने के लिए, उसको ज्यादा यूजफुल बनाने के लिए इस मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का गठन किया था। इसमें कितने सदस्य होते हैं? 6 सदस्यों का पैनल होता है, जिसमें से 3 जो है आरबीआई से लिए जाते हैं और 3 सदस्य जो कि स्वतंत्र होते हैं वो भारत सरकार के द्वारा जो है चुने जाते हैं। टोटल 6 सदस्य होते हैं। महंगाई पर भी कंट्रोल रखने के लिए जिम्मेदार होती है कि भाई हम उतना ही इंटरेस्ट रेट रखेंगे जिससे कि महंगाई जो है काबू में रहे। तो मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में ये जो इंफॉर्मेशन मैंने आपको बताई है इसको जरूर ध्यान रखिएगा।
अब आते हैं प्रश्न पर। तो पहली स्टेटमेंट तो गलत थी क्योंकि 4% है। दूसरी स्टेटमेंट, आरबीआई ने वित्तीय वर्ष 22-23 के लिए वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर 7.8% रहने का अनुमान लगाया है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ से गलत विकल्प का चयन करना है, पहला गलत है, ए आंसर हो जाएगा। 38 क्वेश्चन, गलत विकल्प का चयन करना है, किस बारे में? अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 के बारे में, यानी कि इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स 2022 के बारे में। भारत की 43वीं रैंक है, बिल्कुल सही बात है। यूएसए की पहली रैंक है, ये भी बात ठीक है। यूनाइटेड किंगडम दूसरी रैंक पर है, ये भी बात ठीक है। तीसरी रैंक पर देखिए जर्मनी है, ठीक है, स्वीडन नहीं है, जर्मनी है। गलत पूछा है, यही गलत हो जाएगा, डी आंसर। 39 क्वेश्चन, सही विकल्प का आपको चयन करना है। भारतीय रिजर्व बैंक ने 3 फरवरी 2022 से इंडिपेंडेंस को ऑपरेटिव बैंक लिमिटेड नासिक महाराष्ट्र का लाइसेंस जो है रद्द कर दिया है। ये बात ठीक है, जो महाराष्ट्र का ये इंडिपेंडेंस कोऑपरेटिव बैंक लिमिटेड था इसका लाइसेंस फिलहाल रद्द है। फिर पेटीएम मनी ने हाल ही में भारत का पहला इंटेलिजेंट मैसेंजर पॉप्स जो है पेश किया है, ये भी बात बिल्कुल ठीक है। दोनों स्टेटमेंट ठीक है, तो आंसर हो जाएगा आपका सी। 40वां question, Tata Steels Long Products Limited हाल ही में कितने करोड़ रुपए में नीलांचल इस्पात निगम लिमिटेड का अधिग्रहण कर रही है? तो देखिए Tata Steel Long Product Limited ने अधिग्रहण किया है उड़ीसा में स्थित नीलांचल इस्पात निगम लिमिटेड का, और ये उन्होंने किया है 12,100 करोड़ रुपए में, ठीक है। और ये नीलांचल इस्पात नगर लिमिटेड कहाँ स्थित है? मैंने आपको बताया उड़ीसा में है। तो यहाँ से प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? बी इसका उत्तर हो जाएगा। बात करते हैं 41वें प्रश्न की, किसने भारत सरकार की ओर से हाल ही में श्रीलंका सरकार को पेट्रोलियम उत्पादों की खरीद के वित्त पोषण के लिए 500 मिलियन डॉलर की हेल्प की है? आपको सबको पता है श्रीलंका में तांडव चल रखा है, आर्थिक संकट इतना गहरा हो गया है कि देश ने खुद को डिफॉल्टर घोषित कर दिया है। अब हम क्योंकि पड़ोसी हैं तो मदद तो करेंगे ही। तो देखिए पेट्रोलियम की खरीद के वित्त पोषण के लिए 500 मिलियन डॉलर की हमने हेल्प की है। ये हेल्प भारत सरकार ने किसकी ओर से कराई है? तो भारतीय आयात निर्यात बैंक या भारतीय निर्यात आयात बैंक, जो भी आप कह लीजिए, है ना। कौन सा हो जाएगा आपका? Import export bank of India, इसके बिहाफ पर की है। यहाँ पर नहीं दिया गया है तो डी इसका आंसर हो जाएगा। 42 क्वेश्चन, गलत विकल्प का चयन कीजिए। भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में 14 से 18 फरवरी की अवधि को वित्तीय साक्षरता 2022 के रूप में मनाया। ये बात बिल्कुल ठीक है। देखिए उन्होंने फाइनेंशियल अवेयरनेस या फाइनेंशियल लिटरेसी वीक सेलिब्रेट किया है ताकि लोगों में वित्तीय जागरूकता बढ़े। फिर वर्ष 2015 से हर साल ये वित्तीय साक्षरता का आयोजन किया जा रहा है, तो गलत है क्योंकि ऐसा जो है केवल 2016 से ही किया जा रहा है। तो यहाँ से गलत पूछा गया है, बी हमारा आंसर हो जाएगा। बात करते हैं 43 क्वेश्चन की। पूछा गया है कि कौन सा स्वैच्छिक प्रतिधारण मार्ग में निवेश की सीमा को बढ़ा या घटा सकता है। ठीक है, अब देखिए आपकी कंट्री में जो इन्वेस्टमेंट आ रही है, चाहे वो एफडीआई के थ्रू आ रही है या एफपीआई के थ्रू आ रही है, कौन इसको कंट्रोल कर रहा है? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो सीमा को घटाने बढ़ाने का काम भी तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही करेगा ना, वही इसका आंसर है। पूछा है अब स्वैच्छिक प्रतिधारण मार्ग यानी कि वॉलंटरी रिटेंशन रूट, उसकी सीमा को कितना बढ़ा दिया है। तो देखिए पहले तो हम बात करते हैं ये वॉलंटरी रिटेंशन रूट है क्या। देखिए एक इन्वेस्टमेंट आती है एफडीआई, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, दूसरी आती है एफपीआई, इसका मतलब क्या होता है? Foreign portfolio investment. तो देखिए जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट है, ये लोग एफपीआई के थ्रू पैसा इसलिए भेजते हैं कि अपने बारे में ज्यादा जानकारी साझा नहीं करना चाहते, मोटे तौर पर समझेंगे। तो अभी क्या किया है, इनके लिए एक नया चैनल, एक नया माध्यम जो है ला दिया गया है, जिसका नाम रखा है VCC volunteer VRC VRRM sorry voluntary retention route, जिसमें इनको जो मैक्रो प्रूडेंशियल और अदर रेगुलेटरी प्रिस्क्रिप्शंस होते हैं उनको फॉलो नहीं करना पड़ता, यानी कि इनको बहुत ज्यादा पूछताछ से छुट्टी देती है। हम आपका ज्यादा आईडी, आधार कार्ड ये सब नहीं मांगेंगे, आप जो है पैसा दो हमारे देश में, कोई दिक्कत की बात नहीं, थोड़ा बहुत केवाईसी हो जाएगा, चल जाएगा, ठीक है। और ये केवल एफपीआई इन्वेस्टमेंट पे ही एप्लीकेबल है, इतना आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। अच्छा, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा एफडीआई इन्वेस्टमेंट कब मानी जाती है, कितने परसेंटेज जो है हमारे यहाँ पैसा आता है जो उसको एफडीआई माना जाता है, किसी कंपनी में कितने परसेंटेज के इन्वेस्टमेंट हो कि उसको एफडीआई माना जाए, ये आप बताइएगा। चलिए, तो हम ये स्वैच्छिक प्रतिधारण मार्ग समझ गए कि भाई आपको कम अपने बारे में जान पहचान देनी पड़ेगी, आप पैसा एफपीआई के माध्यम से लेकर आ सकते हो। तो कौन रेगुलेट करता है? आरबीआई करता है। अच्छा, बात करते हैं कि सीमा कितनी कर दी है, पहले 1,50,000 करोड़ रुपए थी, अब देखिए इसको 2,50,000 करोड़ रुपए कर दिया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पूछा है कितनी बड़ी है, तो 1 लाख करोड़ रुपए जो है बड़ी है, तो डी इसका आंसर हो जाएगा। बात करते हैं 44 क्वेश्चन की, सही विकल्प का चयन करना है। एशियाई विकास बैंक द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार एशियाई विकास बैंक ने 2021 में भारत को सॉवरेन उधार रिकॉर्ड 4.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर जो है प्रदान किए हैं। ये बात बिल्कुल ठीक है, इतना पैसा हमें मिला है। उसके बाद देखिए कहा है नियो कलेक्शन प्लेटफॉर्म के लिए क्रेडिट सॉल्यूशन के साथ साझेदारी किसने की है। यहाँ पे एक्सिस बैंक दिया है, ये गलत बात है क्योंकि ये जो साझेदारी की है ये आरबीएल बैंक ने की है। अब यहाँ पर देखिए सही विकल्प का चयन करना है, पहली स्टेटमेंट ठीक है, ए हमारा आंसर हो जाएगा। बात करते हैं 45 क्वेश्चन की, गलत विकल्प का चयन करना है। बैंक ऑफ बड़ौदा ने हाल ही में India first life insurance company में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की 21% हिस्सेदारी का अधिग्रहण कर लिया है, ये बात ठीक है।
यह Bank of Baroda, Union Bank of India और कॉर्मेल पॉइंट इन्वेस्टमेंट्स के बीच में एक संयुक्त उद्यम है। ये बात भी देखिए बिल्कुल ठीक है, दोनों स्टेटमेंट ठीक है, सी हमारा उत्तर हो जाएगा। बात करते हैं 46 क्वेश्चन की। हाल ही में Security Printing and Minting Corporation of India Limited के कौन से स्थापना दिवस के अवसर पर पंचतंत्र पर पहला स्मारिका सिक्का जो है लॉन्च हुआ है, और ये जो लॉन्च किया किसके द्वारा किया गया? देखिए पहली बात तो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा किया गया है, और जो Security Printing and Minting Corporation of India Limited है इसका 17वां स्थापना दिवस था। तो यहाँ से जो है हमारा बी आंसर हो जाएगा। 47 क्वेश्चन, गलत विकल्प का चयन करना है। HDFC bank ने हाल ही में एग्री इन्फिनिटी कार्यक्रम को जो है शुरू किया है। गलत बात है क्योंकि ये जो है यस बैंक ने किया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद गोल्डमैन जो सेश है उनके द्वारा मेटावर्स में दुकान स्थापित करने वाला ये दुनिया का पहला बैंक बन गया है, तो जी गलत बात है। मेटावर्स में जो है दुकान स्थापित करने वाला दुनिया का जो पहला बैंक बना है वो दरअसल बना है आपका जेपी मॉर्गन, ठीक है। तो यहाँ से हमारे प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, क्योंकि दोनों ही जो है गलत है। बात करते हैं 48 क्वेश्चन की। भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के लिए नए गैर निष्पादित संपत्तियों का वर्गीकरण मानदंड जो थे उनके पालन करने की समय सीमा मार्च 2022 की पूर्व समय सीमा से बढ़ाकर कितनी कर दी है? देखिए रिजर्व बैंक ने NBFC को एक डेडलाइन दी थी कि अब तक आपको जो है NPA की जो हमने नई क्लासिफिकेशन नॉर्म्स दी है इनको लागू कर देना है, लेकिन फिर RBI ने थोड़ी ढील दे दी, उनको कह दिया अच्छा मार्च 2022 तक मत करो, थोड़ा लेट कर लो। अब वो उन्होंने कितना बोल दिया है 48 क्वेश्चन, तो देखिए ये कर दिया सितंबर 2022 तक, तो सी इसका आंसर हो जाएगा। बात करते हैं 49 क्वेश्चन की। किस बैंक ने हाल ही में घोषणा की है कि वो ERUPI voucher यानी कि क्या ई रूपी वाउचर के लिए आधिकारिक अधिग्रहण भागीदार है? और क्या ई रूपी एक सरकारी पहल है? तो ई रूपी के बारे में बहुत अच्छे से मैंने आपको समझाया। देखिए पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड ने ये घोषणा की है कि ई रूपी वाउचर के लिए एक आधिकारिक अधिग्रहण भागीदार है। वो क्या है, एक तरीके से वो एक ऑफिशियल एक्विजिशन पार्टनर है। और ई रूपी क्या है, एक सरकारी पहल तो है ही, मैंने आपको बताया था सरकार जो है वाउचर देगी लोगों को, है ना। तो यहाँ से हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, बी हो जाएगा। बात करते हैं 50वें क्वेश्चन की। National Payments Corporation of India के सहयोग से जो union MSME RuPay credit card ये लॉन्च किया है, किसने किया भाई? एक तो NPCI है, उसके अलावा और कौन है? तो Union Bank of India, Union Bank of India जो है इसके सहयोग से ये union MSME RuPay credit card जो है लॉन्च किया गया है। तो यहाँ पर डी जो है आपका आंसर हो जाएगा। अब हम चलते हैं अपने 51वें प्रश्न की ओर।
एक एक करके स्टेटमेंट को हम देखते हैं। टाटा समूह ने एयर इंडिया के लिए भारतीय State Bank, Bank of Baroda, HDFC bank को पसंदीदा बैंकरों के रूप में चुना है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। देखिए टाटा समूह ने एयर इंडिया के लिए भारतीय State Bank, Bank of Baroda और HDFC bank को प्रेफर्ड बैंक के रूप में जो है चुना है। सेकेंड स्टेटमेंट है, हाल ही में टाटा समूह ने गवर्नमेंट से एयर इंडिया का अधिग्रहण किया है। ये भी बात बिल्कुल ठीक है। इसके बाद देखिए टाटा सन्स ने SBI से 10,000 करोड़ रुपए और HDFC से 5,000 करोड़ रुपए का ऋण लिया है। देखिए आधा तो ठीक है, टाटा सन्स ने SBI से तो 10,000 करोड़ रुपए का ऋण लिया है, ठीक बात है, लेकिन जो 5,000 करोड़ रुपए का ऋण लिया है ये HDFC से नहीं, ये बैंक ऑफ बड़ौदा से जो है लिया है। तो यहाँ पर देखिए क्योंकि गलत विकल्प का चयन करना था, तीसरा स्टेटमेंट गलत है तो सी हमारा आंसर हो जाएगा। पहली दो स्टेटमेंट ठीक है। 52 क्वेश्चन, हैप्पी शॉप ब्रांड नाम के अंतर्गत अपने रिटेल स्टोर का उद्घाटन करके गैर ईंधन खुदरा क्षेत्र यानी कि जो आपका नॉन फ्यूल रिटेल है इसमें किसने जो है एंट्री अभी की है? तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, इसने हैप्पी शॉप नाम का एक ब्रांड लिया है और इस ब्रांड के द्वारा इन्होंने गैर ईंधन खुदरा क्षेत्र में जो है प्रवेश किया है। तो यहाँ पर नहीं दिया हुआ है तो डी हमारा आंसर हो जाएगा। 53 क्वेश्चन पे आ जाइए, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। ICICI Lombard general insurance ने हाल ही में एयरटेल पेमेंट्स बैंक के साथ साझेदारी की है ताकि बैंक के ग्राहकों को साइबर बीमा की पेशकश की जा सके। ठीक है, साइबर सिक्योरिटी आपने सुना होगा, अब देखिए उसी के कंटेक्स्ट में साइबर बीमा जो है आ गया है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। यह साइबर बीमा पॉलिसी ग्राहकों को बैंकिंग, क्रेडिट और डेबिट कार्ड की चोरी की पहचान, फिशिंग या फिर ईमेल स्पूफिंग आदि जो संबंधित संभावित वित्तीय धोखाधड़ी है उसके खिलाफ वित्तीय सुरक्षा प्रदान करती है। बिल्कुल सही बात है, यही तो साइबर इंश्योरेंस का पर्पज होगा। इसके बाद देखिए तीसरा स्टेटमेंट, एयरटेल पेमेंट्स बैंक के ग्राहक एयरटेल thanks app का उपयोग करके मिनटों में इस साइबर बीमा पॉलिसी को खरीद सकते हैं। ये स्टेटमेंट भी ठीक है क्योंकि सारे स्टेटमेंट ठीक है, गलत कोई भी नहीं है, डी इसका आंसर हो जाएगा। 54 क्वेश्चन की बात करते हैं, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई ने हाल ही में एबीजी शिपयार्ड, देखिए एबीजी शिपयार्ड घोटाला काफी फेमस हुआ था, ठीक है, इसमें 22,842 करोड़ रुपए का कथित वित्तीय धोखाधड़ी का मामला जो है दर्ज किया है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, इतने ही करोड़ रुपए का जो है मामला दर्ज हुआ है। एबीजी शिपयार्ड ने 24 बैंक और वित्तीय संस्थाओं के एक संघ से जो है 22,842 करोड़ रुपए की धोखाधड़ी की है। तो ये बात देखिए गलत है। एबीजी शिपयार्ड ने करीब 28 बैंक और वित्तीय संस्थानों के एक यूनियन से 22,842 करोड़ रुपए की जो है धोखाधड़ी की है। बी स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, यही हमारा उत्तर हो जाएगा क्योंकि गलत पूछा हुआ है। 55 वाला क्वेश्चन, पैसाबाजार.com हाल ही में उपभोक्ता ऋणों के लिए पैसा ऑन डिमांड की पेशकश करने वाला देखिए एक इनिशिएटिव लेकर आया है और इस इनिशिएटिव के लिए इसने किस बैंक के साथ साझेदारी की है? तो आरबीएल बैंक लिमिटेड के साथ साझेदारी की है। सी इसका आंसर हो जाएगा। 56 क्वेश्चन, गलत विकल्प का चयन करना है। एमएसएमई मंत्रालय ने, सूक्ष्म लघु मध्यम उद्यम मंत्रालय ने हाल ही में पश्चिम बंगाल के सुंदरबन में महिलाओं के लिए वेस्ट टू वेल्थ क्रिएशन कार्यक्रम शुरू किया है। ये गलत बात है क्योंकि एमएसएमई मंत्रालय ने नहीं बल्कि ये जो आपका सिडबी है, है ना, यानी कि जो आपका भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक है, उसने पश्चिमी सुंदरबन जो है पश्चिम बंगाल का, वहां पर महिलाओं के लिए वेस्ट टू वेल्थ क्रिएशन कार्यक्रम जो है शुरू किया है। सेकंड बात देखिए, जो ये वेस्ट टू वेल्थ क्रिएशन कार्यक्रम है, इसमें क्या होगा, महिलाएं फिश स्केल से आभूषण और सोप पीस बनाएंगी। ये बात बिल्कुल ठीक है। गलत विकल्प का चयन करना है तो देखिए ए हमारा गलत है तो यही हमारा ऑप्शन हो जाएगा। 57 क्वेश्चन, जियो प्लेटफॉर्म्स ने हाल ही में यूएस आधारित deep tech startup company two platforms में कितने परसेंटेज की और कितने मिलियन रुपीस की जो है हिस्सेदारी ली है, आपको ये बताना है। देखिए जियो प्लेटफॉर्म्स ने यूएस आधारित जो डीप टेक स्टार्टअप कंपनी है, क्या नाम है उसका, टू प्लेटफॉर्म्स, उसमें 15 मिलियन डॉलर में 25% की हिस्सेदारी ली है। 15 मिलियन डॉलर खर्च किए हैं और 15% की इक्विटी या फिर आप कह सकते हैं जो इसकी जो स्टेक है वो लिए हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, डी हो जाएगा। इसके बाद देखिए 58 क्वेश्चन, सही विकल्प का आपको चयन करना है। सरकारी प्रतिभूति अधिनियम ये 2006 में आया। बैंकिंग लोकपाल योजना ये भी देखिए 2006 में आई। उसके बाद फैक्टरिंग विनिमय अधिनियम, फैक्टरिंग एक्ट रूल, ये देखिए 2000 क्या है 11 में आया। तो क्योंकि यहाँ पे सारे ही गलत है, सही विकल्प कोई भी नहीं है, तो डी इनमें से कोई भी नहीं आंसर आ जाएगा। 59 क्वेश्चन, गलत विकल्प का चयन करना है। विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999, सही बात है। बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण अधिनियम 1999, insurance regulatory and development authority act 1999, ये भी बिल्कुल ठीक है।
धन शोधन निवारण अधिनियम ये देखिए 2002 आएगा, ठीक है। तो जो आपका prevention of money laundering act है यानी कि PMLA, ये देखिए 2002 आएगा। राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम, तो ये भी देखिए कब है, ये भी 2002 आएगा, ठीक है। तो ये भी गलत हो जाएगा। तो क्योंकि आपसे गलत विकल्प पूछा गया है तो तीसरा और चौथा ये गलत विकल्प है, तो सी हमारा आंसर हो जाएगा। ये देखिए 34 नहीं है, यहाँ पे लिखा जाना था ये 3 एंड 4, ठीक है। तो यही जो है हमारा आंसर हो जाएगा। 60 क्वेश्चन की बात करते हैं। कुछ अधिनियम दिए गए हैं, उनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको लगाना है। भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड अधिनियम, security and exchange board of India act, ठीक है, ये कब आया आपका? तो ये हाँ, तो ये आया आपका 1992 में। उसके बाद राष्ट्रीय आवास बैंक अधिनियम, नेशनल हाउसिंग बैंक जो है, ये आया आपका 1987 में। उसके बाद चिट फंड अधिनियम ये आया आपका 1982 में। भारतीय निर्यात आयात बैंक अधिनियम, export import bank of India act, ये आया आपका 1981 में। अब क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाएंगे तो देखिए फोर्थ, थर्ड, सेकंड, फर्स्ट ये हो जाएगा, तो बी इसका आंसर हो जाएगा। बात करते हैं 61 क्वेश्चन की। कुछ अधिनियम दिए गए हैं, उनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है, एक एक कर कर देखते हैं। केंद्रीय बिक्री कर अधिनियम, central sales tax act 1956, union trust of India act 1963, Bharat की आकस्मिकता निधि अधिनियम, contingency fund of India act 1950, उसके बाद भारतीय स्टेट बैंक अधिनियम, the state bank of India act 1955, ठीक है। अब इनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाइए। सबसे पहले कौन सा आ जाएगा, 1950 वाला, फिर 55, फिर 56, फिर 1963। तो देखिए यहाँ पर आपका आंसर जो है वो ए हो जाएगा। 61 का आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 62 क्वेश्चन, सही विकल्प का चयन करना है। तो देखिए वाघुल समिति ये किससे संबंधित है, भारत में मुद्रा बाजार से, मनी मार्केट इन इंडिया से। वासुदेव समिति ये किससे संबंधित है, एनबीएफसी क्षेत्र में सुधार से संबंधित है। वाईबी रेड्डी समिति ये आयकर छूट की समीक्षा से संबंधित है, सही बात है। और अरुणा सुंदर राजन समिति ये देखिए दूरसंचार क्षेत्र पुनरुत्थान, रिवाइवल ऑफ टेलीकॉम सेक्टर से संबंधित है। सही विकल्प की बात करें तो सी हमारा आंसर हो जाएगा। बात करते हैं 63 क्वेश्चन की, गलत विकल्प का आपको यहाँ पर चयन करना है। सबसे पहले क्या दिया गया है, शिवरामन समिति, तो नाबार्ड की स्थापना, सही बात है। स्वामीनाथन आयोग, अच्छा ये जो शिवरामन समिति नाबार्ड की स्थापना कब आ जाएगी, 1979। इसके बाद स्वामीनाथन आयोग किसानों की समस्याओं का पता लगाने के लिए, ये भी बात ठीक है, 2004। उसके बाद जस्टिस AK Mathur आयोग, नोवा नहीं, कौन सा? सातवां वेतन आयोग, ठीक है। फिर के संथानम समिति, केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना, ये भी ठीक हो जाएगा। तो यहाँ से देखिए गलत पूछा है तो सी आपका आंसर हो जाएगा। बात करते हैं 64 क्वेश्चन की। 1948 में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि जो आपका यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है, ठीक है, उसकी स्थापना के लिए निम्नलिखित में से किसका गठन किया गया था? यानी कि भाई देखिए ये यूजीसी हो आए, इसकी स्थापना करनी है, इसके लिए किसको पहले लेकर आए थे, किसने तो हमें इस बात की सिफारिशें दी होंगी ना। तो 64 क्वेश्चन देखिए एक एक करके देखते हैं। जो राधा कृष्णन आयोग था वो दरअसल विश्वविद्यालय अनुदान आयोग की स्थापना के लिए आया था। कब आया था? 1948 में। तो राधा कृष्णन आयोग इसका आंसर हो जाएगा। अच्छा, कुछ और आयोग दिए गए, इनके बारे में भी जान लेते हैं। कोठारी आयोग किस लिए आया था? भारत में शैक्षिक क्षेत्र से संबंधित, यानी कि जो एजुकेशनल सेक्टर था इंडिया का, उसके सभी पहलुओं की जांच करने के लिए। किससे संबंधित? एजुकेशनल सेक्टर से संबंधित। फिर जानकी जो आपका रमन समिति है, ये प्रतिभूति लेन देन यानी कि जो आपका सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन था उससे संबंधित था, ये सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन से। कस्तूरी रंगन समिति, ये तो आपको पता ही है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति का जो है मसौदा बनाया है, यानी कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, ठीक है। बात करते हैं 65 क्वेश्चन की। निम्नलिखित में से किस समिति का गठन आईडीबीआई के पुनर्गठन के लिए किया गया था? तो आईडीबीआई के पुनर्गठन के लिए देखिए किया गया था आत्रे समिति का, ठीक है। तो सी इसका आंसर हो जाएगा। अन्य के बारे में भी बात कर लेते हैं। एशी शाह समिति, तो गैर बैंकिंग जो हमारी फाइनेंस कंपनीज होती है एनबीएफसी, इससे संबंधित है। अजीत कुमार समिति, तो सेना के वेतन से ये रिलेटेड थी, ठीक है, तो इससे हो गया। भूरेलाल समिति की अगर मैं बात करूं तो जो मोटर वाहन कर में वृद्धि हुई थी, किसमें? मोटर वाहन कर में वृद्धि, ये उससे संबंधित है, ध्यान रखिएगा। 66वें क्वेश्चन की बात करते हैं। कौन सी समिति लघु उद्योग और व्यापार नीति सुधार से संबंधित है? तो देखिए आबिद हुसैन समिति, ऑप्शन नंबर 20 का आंसर हो जाएगा, ये इससे संबंधित है। अन्य की बात कर लेते हैं। अभिजीत जैन समिति लंबी अवधि में खाद्य नीति, फूड पॉलिसी को जो है तैयार करने से ये रिलेटेड है। उसके बाद चक्रवर्ती समिति अगर मैं बात करूं तो मौद्रिक नीति, मॉनेटरी पॉलिसी से ये रिलेटेड है। जीवी रामकृष्णन समिति विनिवेश यानी कि जो आपका डिसइन्वेस्टमेंट होता है उससे रिलेटेड है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। 67 क्वेश्चन, कौन सा कर प्रत्यक्ष कर नहीं है, डायरेक्ट टैक्स, और कौन सा कर इनडायरेक्ट टैक्स यानी कि अप्रत्यक्ष कर नहीं है? सबसे पहले तो देख लेते हैं, देखिए प्रत्यक्ष कर कौन कौन से होते हैं। तो देखिए जो आपका इनकम टैक्स लगता है जिसको आयकर बोलते हैं, जो आपका कॉर्पोरेट टैक्स लगता है निगम कर, उसके बाद जो आपका धन कर संपत्ति टैक्स लगता है, ठीक है, वेल्थ टैक्स जो लगता है, और संपत्ति शुल्क स्टेट ड्यूटी जो लगता है, ये सारे जो है आपके इनकम टैक्स में आते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या मैंने सीमा शुल्क की बात की? तो नहीं, तो इसका मतलब ये नहीं आएगा आपका प्रत्यक्ष कर में। अब बात करते हैं अप्रत्यक्ष कर की। इसके अंदर क्या क्या आता है? उत्पाद शुल्क आता है, बिक्री कर आता है, सीमा शुल्क आता है, मनोरंजन कर आता है। क्या मैंने धन कर की बात की? नहीं, ये तो डायरेक्ट टैक्स में आता था ना, तो यहाँ पर जो है सी आंसर हो जाएगा। बात करते हैं 68 क्वेश्चन की। तीन देशों में भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2021 की रैंकिंग में जो देखिए तीन कंट्री हैं उनको इस इंडेक्स में कौन से वाले में भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में शीर्ष पर रखा गया, एक साइड कंबाइंड रूप से तीनों देश फर्स्ट आए हैं। तो पूछा गया है कौन सी कंट्री उन तीन कंट्रीज में नहीं आती है और भारत की रैंकिंग इसमें क्या है। देखिए जो भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक है यानी कि जो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स है इसको निकालता कौन है, तो ध्यान रखिएगा जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है उसके द्वारा ये निकलता है। अब इसमें भारत की जो रैंक आई है वो आई है 85, इसको ध्यान रखिएगा। अच्छा, कौन सी तीन कंट्रीज एक साथ फर्स्ट पे आई है, तो आपकी डेनमार्क, इसके अलावा आपका फिनलैंड और इसके अलावा देखिए जो आपका न्यूजीलैंड है, ये तीनों जो एक साथ फर्स्ट पे आई हैं। तो यहाँ से अगर हम आंसर की बात करें कौन कौन सी कंट्री नहीं आई है, तो देखिए न्यूजीलैंड नहीं आई है और भारत की रैंक कौन सी है तो 85वीं है। तो जो हमारा आंसर है 68 का वो कौन सा हो जाएगा, तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ए। अच्छा, मैंने थोड़ा सा मिस्टेक बता दिया, न्यूजीलैंड तो आया है, नॉर्वे नहीं आया है, ठीक है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, ए आ जाएगा। दोबारा एक बार देख लेते हैं। देखिए डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड ये तीनों मिलके क्या है, फर्स्ट पर आए हैं, तो नॉर्वे तो नहीं आया है और भारत की रैंक कौन सी आई है, 85 आई है, तो ए इसका आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं 69 क्वेश्चन की। ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है और साथ में चौथे नंबर का जो देश है उसका नाम बताना है। अच्छा, पहली बात तो बात करते हैं ये जो ग्लोबल ड्रग पॉलिसी इंडेक्स है किसके द्वारा रिलीज किया जाता है, तो जो आपका हार्म रिडक्शन कंसोर्टियम है, क्या नाम है, हार्म रिडक्शन कंसोर्टियम, उसके द्वारा ये रिलीज किया जाता है। भारत की जो रैंक है वो इसमें 18वीं है और देखिए पहली रैंक आई है नॉर्वे की, दूसरी रैंक है न्यूजीलैंड की, तीसरी रैंक पे पुर्तगाल है, यूनाइटेड किंगडम देखिए चौथी रैंक पर है और क्योंकि चौथा ही पूछा गया तो हमारा यूनाइटेड किंगडम हो जाएगा। यहाँ से आंसर कौन सा निकल जाएगा, तो 18वां और यूके ए आंसर हो जाएगा। 70 क्वेश्चन, गलत विकल्प का चयन करना है किसके बारे में, ट्रेस वैश्विक रिश्वत जोखिम रैंकिंग 2021, इसको कौन निकालता है, इसको देखिए जो आपका ट्रेस इंटरनेशनल है उसके द्वारा ही निकाला जाता है। भारत की रैंक की बात करें तो 82 आई है भारत की रैंक, डेनमार्क फर्स्ट पर आया है, नॉर्वे सेकंड पर आया है और स्वीडन देखिए थर्ड रैंक पर आया है। इस हिसाब से अगर हम अपना आंसर निकालें तो इसमें से कोई सा भी आंसर गलत नहीं है, यानी कि सारे के सारे आंसर ठीक है। कैसे देखिए भारत की रैंक 82 आई है, ये बात ठीक है, डेनमार्क को फर्स्ट रैंक मिली है, ये भी बात ठीक है, नॉर्वे की सेकंड रैंक आई है, ये भी बात ठीक है, स्वीडन की तीसरी रैंक आई है, ये भी बात ठीक है। गलत विकल्प का चयन करना है, यहाँ पे कोई गलत विकल्प नहीं है तो इसको आप ऐसे ही रहने दीजिएगा। बात करते हैं 71 क्वेश्चन की।
सही विकल्प का आपको चयन करना है। वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक 2021 के बारे में। देखिए वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा सूचकांक इसको कौन कौन निकालता है, देखिए ध्यान से सुनिएगा। न्यूक्लियर थ्रेट इनिशिएटिव ये प्लस आपका जॉन्स हॉपकिंस सेंटर, ये निकालते हैं। कहां पर निकालते हैं? जो आपका Bloomberg school of public health है, ठीक है, यानी कि जो आपका न्यूक्लियर थ्रेट इनिशिएटिव है, इसके अलावा जॉन्स हॉपकिंस सेंटर है, हॉपकिंस सेंटर है, और आपका Bloomberg school of public health है, ये मिलकर इसको निकालते हैं। अब इसके बारे में बात करें तो भारत की रैंक आई है इसमें 66। फर्स्ट रैंक पे कौन आया है? तो यूएसए फर्स्ट आया है। सेकंड रैंक की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया सेकंड आया है। अगर थर्ड की बात करें तो फिनलैंड थर्ड आया है, और चौथे की बात करें फोर्थ पर तो कनाडा आया है। अब देखिए यहाँ पर देख लेते हैं कौन सा जो है सही विकल्प है। तो भारत की क्या 66वीं रैंक है? तो नहीं, कितनी है? 66वीं है। यूएसए फर्स्ट रैंक पर आया है, ये बिल्कुल सही बात है, तो यूएस हमारा ये आंसर हो जाएगा। बात करते हैं 72वें क्वेश्चन की। 25वां ट्रू कॉलर की mobile spam and scam report. तो यहाँ से पता चल गया रिपोर्ट का नाम क्या है, global spam and scam report. किसने निकाली है? ट्रू कॉलर ने। कौन से नंबर की? 5वें नंबर की। ये तो पता चल गया। इसमें भारत की रैंक क्या है ये आपको बताना है, और आपको बताना है टॉप 3 कंट्रीज में कौन जो है शामिल नहीं है। देखिए भारत की तो जो रैंक आई है वो 4th आई है, और टॉप 3 कंट्रीज की बात करें तो वो है आपकी देखिए ब्राजील, नंबर 2 पे है आपकी पेरू, और नंबर 3 पे है आपकी जो युद्ध से भी परेशान है यूक्रेन। तो अब देखिए उत्तर की बात करें तो डी जो हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि भारत की है चौथी रैंक और ब्राजील, पेरू, यूक्रेन तीनों ही टॉप की 3 कंट्रीज है। बात करते हैं 73 क्वेश्चन की। क्या भारत को हरुण ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2021 के अंतर्गत शीर्ष 4 देशों में शामिल किया गया है? तो देखिए पहली बात तो बात करते हैं कि जो भारत है उसको इसमें शामिल किया गया है, और भारत की रैंक भी आई है। कौन सी रैंक आई है? थर्ड रैंक आई है, ठीक है। अब देखिए बात करते हैं यूनिकॉर्न्स क्या होते हैं। स्टार्टअप के अंदर अगर यूनिकॉर्न्स की बात करूं तो वैसे स्टार्टअप जिनका जो टोटल एसेट है वो $1 बिलियन के ऊपर पहुंच गया है उनको यूनिकॉर्न बोलते हैं। स्टार्टअप की मैं बात कर रही हूँ। अच्छा, इस क्वेश्चन की अगर बात की जाए तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका बी, क्योंकि देखिए इसमें जो पहली रैंक आई है वो यूएसए की आई है, दूसरी रैंक देखिए चीन की आई है, और भारत की तीसरी रैंक आई है। तो भारत को उसमें शामिल भी किया गया है और भारत की इसमें रैंक भी थर्ड आई है, तो आंसर हो जाएगा हमारा बी। चलते हैं 74 क्वेश्चन की तरफ।
हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में भारत की रैंक क्या है? हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में टॉप की 2 कंट्रीज का नाम आपको बताना है। देखिए हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 भारत की अगर रैंक की बात करूं तो 83वीं रैंक भारत की आई है और टॉप की 2 कंट्रीज की बात करूं तो एक का नाम है जापान और दूसरी का नाम है सिंगापुर। तो यहाँ से अब आंसर निकाल लेते हैं तो ए हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 75वां, गलत विकल्प का आपको चयन करना है किसके बारे में? विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक, ठीक है, यानी कि आपका जो वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2021 है। कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि ये विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक किसके द्वारा निकाला जाता है। अच्छा देखिए भारत की रैंक कौन सी आई है? 43 आई है। फर्स्ट कंट्री कौन सी आई है? तो आपकी जो स्विट्जरलैंड है वो फर्स्ट कंट्री आई है। दूसरी कंट्री कौन सी आई है? तो स्वीडन की बात करें तो दूसरे नंबर पे आई है। थर्ड जो है डेनमार्क आया है। तो यहाँ से अब देखिए आपको गलत विकल्प का चयन करना है तो कौन सा गलत हो जाएगा? डी गलत हो जाएगा क्योंकि नॉर्वे तीसरा नहीं है, डेनमार्क तीसरा है। 76वें क्वेश्चन की बात करते हैं, गलत विकल्प का चयन करना है एशिया पावर इंडेक्स 2021। तो देखिए एशिया पावर इंडेक्स भारत का तो इसमें आया है चौथा स्थान। फर्स्ट नंबर पे कौन आया है? तो यूएसए फर्स्ट नंबर पे है। चीन जो है वो दूसरे नंबर पे है। तीसरे नंबर पर है जापान। फोर्थ नंबर पर मैंने आपको बताया कौन है? इंडिया है। और फिफ्थ नंबर पर देखिए रूस है, ठीक है, रशिया है। तो अब यहाँ पर निकाल लेते हैं, गलत विकल्प का आपको चयन करना है तो डी गलत हो जाएगा क्योंकि रूस चौथा नहीं है, चौथा भारत है, रूस पांचवा है। बात करते हैं 77वें क्वेश्चन की। निम्नलिखित मंत्रालयों को उनके लिए जो आवंटित की गई राशि है उसके आधार पर आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। आपको क्या है, असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है। तो देखिए सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्रालय को कितना पैसा मिला है तो आप मानकर चलिएगा 1,99,000, ठीक है, 1,99,107 करोड़ रुपए। गृह मंत्रालय की बात करें तो ये आंकड़ा है 1,85,776 करोड़ रुपए। रेल मंत्रालय की बात करें तो ये है 1,40,367 करोड़ रुपए, ठीक है। ये मैंने आपको देख लिया। तो अब आपको असेंडिंग ऑर्डर में इसको लगाना है तो देखिएगा पहले रेल मंत्रालय आएगा, फिर गृह मंत्रालय आएगा और फिर आपका सड़क परिवहन मंत्रालय आएगा, तो सी आपका आंसर हो जाएगा। बात करते हैं 78 क्वेश्चन की। किसके लिए केंद्रीय बजट 22-23 में न्यूनतम आवंटन देखिए किया गया है? राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, नेशनल हेल्थ मिशन के लिए 37,800 करोड़ रुपए जो है दिए गए हैं। जल जीवन मिशन, इसके लिए देखिए 60,000 करोड़ रुपए जो है दिए गए हैं, ठीक है। इसके बाद बात करें राष्ट्रीय शिक्षा मिशन तो करीब आपके 39,553 करोड़ रुपीस दिए गए हैं। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की बात करें तो 19,000 करोड़ रुपए जो है अलोकेट किए गए हैं। यहाँ से पता चल रहा है सबसे कम इसी में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना आपका आंसर हो जाएगा। 79 क्वेश्चन की बात करते हैं, गलत विकल्प का चयन करना है।
पीएम किसान योजना को 68,000 करोड़ रुपीस, सही बात है। आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना 6,400 करोड़ रुपए, सही बात है। प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना 10,000 करोड़ रुपए, ये भी ठीक है। गलत विकल्प कोई भी नहीं है, तो कौन सा आंसर हो जाएगा? सी, इनमें से कोई भी नहीं। बात करते हैं 80 क्वेश्चन की। 80वां क्वेश्चन, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। पहली स्टेटमेंट क्या है? फाइनेंशियल ईयर 22-23 में 60 किलोमीटर लंबी 8 रोपवे परियोजनाओं के ठेके दिए जाएंगे, सही बात है। फिर 22-23 में पीएम आवास योजना के अंतर्गत लाभार्थियों के लिए 80 लाख घरों का निर्माण पूरा किया जाएगा। यहाँ पे देखिए 90 लाख दिया गया है तो ये गलत हो जाएगा। सही क्या है? 80 लाख घर। तो गलत स्टेटमेंट कौन सी है? सेकंड। तो आंसर क्या हो जाएगा? बी हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं 81वां क्वेश्चन, आपातकालीन क्रेडिट लाइन गारंटी योजना को मार्च 2024 तक बढ़ाया जाएगा। ये गलत बात है क्योंकि इस योजना को देखिए मार्च 2023 तक बढ़ाया जा रहा है। ठीक है, 5 लाख करोड़ रुपए की राशि को कवर करने के लिए गारंटीकृत कवर को बढ़ाकर 50,000 करोड़ रुपए जो है किया जाएगा। ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ से देखिए गलत विकल्प पूछा गया है तो पहला गलत है, तो ए हमारा आंसर हो जाएगा। 82 क्वेश्चन, 22-23 में केंद्र सरकार का प्रभावी पूंजीगत व्यय कितने लाख करोड़ रुपए होने का अनुमान है और ये सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत है? देखिए 22-23 में केंद्र सरकार का जो प्रभावी पूंजीगत व्यय है यानी कि इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर है, ये देखिए करीब 10.68 लाख करोड़ रुपए जो है होने का अनुमान है और ये हमारे जीडीपी का 4.1% है। तो यहाँ से उत्तर देखेंगे तो ए हमारा उत्तर जो है हो जाएगा। बात करते हैं 83 क्वेश्चन की, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। 75 जिलों में 75 डिजिटल बैंकिंग इकाइयां स्थापित की जाएंगी, सही बात है, ऐसा बजट में बोला गया है। 22-23 में कुल खर्च जो है वो आपका 39.45 लाख करोड़ रुपए होने का अनुमान है, ये भी बात ठीक है। तो देखिए कोई भी गलत नहीं है, तो डी जो है हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इस बार आपको सही विकल्प का चयन करना है। वित्त वर्ष 21-22 में देश की आर्थिक विकास दर 9.27% रहने का अनुमान है, ये बात ठीक है। कब की बात कर रहे हैं? वित्त वर्ष 21-22 की। फिर देखिए केन बेतवा नदी जोड़ने के लिए जो परियोजना है उसके लिए कितने रुपए की घोषणा की गई है, कितने रुपए का आवंटन? 44,605 करोड़ रुपए, ये भी बात बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोनों ही ठीक है, सही विकल्प का चयन करना है, सी आंसर हो जाएगा। 85 क्वेश्चन, गलत विकल्प का चयन करना है। डिजिटल संपत्ति के हस्तांतरण से होने वाली आय पर 30% कर लगेगा और लेन देन पर 2% का टैक्स लगेगा। देखिए पहला तो बात ठीक है कि अगर आप जो है जो इनकम हो रही है आपको डिजिटल एसेट से, उस पर 30% का टैक्स आपको देना पड़ेगा, लेकिन इसके ट्रांजेक्शन पे जो है 1% का टैक्स लगेगा, ठीक है। दूसरा देखिए क्या है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन्स पर होने वाली आय पर 15% का टैक्स लगेगा। ये बिल्कुल बात ठीक है कि अगर जो है कोई कैपिटल आप जो है एक्सचेंज कर रहे हो, ट्रांजेक्शन कर रहे हो और लॉन्ग टर्म में है, आपने कोई चीज आज खरीदी, 50 साल बाद उसको बेच रहे हो, उस पर आपको मुनाफा होता है, उस पर जो टैक्स लगेगा वो 15% लगेगा। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा उत्तर है वो कौन सा हो जाएगा, क्योंकि सही विकल्प गलत विकल्प पूछा गया है और पहला गलत है तो ए हमारा उत्तर हो जाएगा। 86वां क्वेश्चन, गलत विकल्प का चयन आपको करना है। पॉलिश किए गए जो हीरे और रत्न हैं उन पे सीमा शुल्क यानी कि जो आपकी कस्टम ड्यूटी है उसको घटाकर 5% कर दिया गया है, तो ये बात बिल्कुल ठीक है। अनब्लेंडेड फ्यूल पर अक्टूबर 2022 से 5 रुपए प्रति लीटर का अतिरिक्त शुल्क लगेगा। ये गलत है भाई, इतना महंगा क्यों करा रहे हो, थोड़ा ही महंगा ठीक है। तो ये 2 रुपए प्रति लीटर जो है अतिरिक्त शुल्क लगेगा। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, बी हमारा आंसर हो जाएगा। देखिए 87 क्वेश्चन, अगेन गलत विकल्प का चयन करना है। गैर सूचीबद्ध शेयरों पर अधिभार 28.5% से घटाकर 21% करने की घोषणा की गई है। It has been announced to reduce the surcharge on unlisted share from 28.5% to 21%। देखिए ये गलत है क्योंकि ये जो घोषणा की गई है ये 23% की की गई है। इसके बाद देखिए वित्त वर्ष 23 के लिए राजकोषीय घाटे का लक्ष्य 6.4% रखा गया, ये बात बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ से देखिए हमारा ए जो है उत्तर हो जाएगा। 88 क्वेश्चन, केंद्रीय बजट 22-23 के आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2021 में कितने भारतीय स्टार्टअप ने यूनिकॉर्न का दर्जा हासिल किया है? देखिए स्टार्टअप यूनिकॉर्न के कॉन्सेप्ट मैं आपको समझा चुकी हूँ क्या है। प्राइवेटली हेल्ड स्टार्टअप, ऐसे स्टार्टअप जो प्राइवेट है वो और उन कंपनियों की जो वैल्यू है, वैल्यूएशन जो है वो $1 बिलियन की हो चुकी है, उनको यूनिकॉर्न स्टार्टअप बोलते हैं। और साथ में पूछा गया है कुल कितने भारतीय स्टार्टअप हैं। देखिए यूनिकॉर्न वाला जो दर्जा है ये तो 44 स्टार्टअप ने हासिल कर लिया है और टोटल यूनिकॉर्न अब जो भारत में हो गए हैं वो 83 हो गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा उत्तर है वो सी हो जाएगा। बात करते हैं 89 क्वेश्चन की। पीएम आवास योजना के लाभार्थियों के रूप में ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में कितने घरों की जो है पहचान की जाएगी? तो ये देखिए 60,000, ठीक है, 60,000 इसका आंसर होगा कि 60,000 घरों को पीएम आवास योजना के लाभार्थियों के रूप में चिन्हित किया जाएगा। फिर कितने करोड़ घरों में नल का पानी उपलब्ध कराने के लिए 60,000 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं? तो ये देखिए करीब 3.8 करोड़ जो घर है, यानी कि 3.8 करोड़ घरों में नल का पानी उपलब्ध कराने के लिए 60,000 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, बी हो जाएगा।
90 वाला क्वेश्चन देखते हैं। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2021, इसके बारे में सही विकल्प का चयन करना है। देखिए भारत की रैंक आई 46वीं, गलत हो जाएगा। स्वीडन की पहली रैंक आई, गलत बात है। ये जो रैंक पहली आई ये देखिए स्विट्जरलैंड की आई, ठीक है। स्विट्जरलैंड की दूसरी रैंक आई, ये भी देखिए गलत हो जाएगा क्योंकि दूसरी रैंक आई स्वीडन की, ठीक है। संयुक्त राज्य अमेरिका की तीसरी रैंक आई, ये बिल्कुल ठीक है और यही हमारा उत्तर हो जाएगा। बात करते हैं 91 क्वेश्चन की, गलत विकल्प का चयन करना है। जल जीवन मिशन के अंतर्गत 87 जिले हर घर जल जिले जो है बन गए हैं, गलत बात है क्योंकि 83 जिले ऐसे हुए हैं, कितने? 83। वित्त वर्ष 24-25 तक 5 ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी प्राप्त करने के लिए भारत को लगभग 1.4 ट्रिलियन डॉलर खर्च करने की आवश्यकता है। अगर आपको 5 ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी बनानी है अपनी तो पहले कितने डॉलर आपको खर्च करने हैं? तो स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, 1.4 ट्रिलियन डॉलर पहले आपको खर्च करने पड़ेंगे। गलत विकल्प का चयन पूछा है, ए हमारा आंसर हो जाएगा। 92 क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक ने हाल ही में 2020-21 के लिए लोकपाल योजनाओं की वार्षिक रिपोर्ट जारी की है। 1 जुलाई 20 से 31 मार्च 21 तक बीओएस के अंतर्गत कितनी शिकायतें प्राप्त हुई हैं? ठीक है, तो अब देखिए 92 जो क्वेश्चन है, अगर हम बात करें जो बीओएस है इसके अंतर्गत जो प्राप्त शिकायतें थी वो लगभग 2,73,204 थी। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो कौन सा आपका ऑप्शन सही हो जाएगा? सी जो है आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ने 2021 के लिए लोकपाल योजनाओं की वार्षिक रिपोर्ट जारी की है। अब इसके बारे में कुछ स्टेटमेंट दी गई है, आपको सही विकल्प का जो है चयन करना है। 28,019 शिकायतों के साथ कानपुर पहले स्थान पर है, गलत स्टेटमेंट है क्योंकि कानपुर नहीं, यहाँ पर देखिए क्या आएगा, चंडीगढ़ आएगा। ठीक है, तो क्या है, चंडीगढ़ दरअसल पहले स्थान पर है। 21,168 शिकायतों के साथ चंडीगढ़ दूसरे स्थान पर है, जी नहीं, ये हो जाएगा कानपुर। ठीक है, कानपुर क्या है, कानपुर दूसरे स्थान पर है। इसके बाद 18,766 शिकायतों के साथ नई दिल्ली तीसरे स्थान पर है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ से हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी जो है हमारा आंसर हो जाएगा। 94 क्वेश्चन देखते हैं, सही विकल्प का चयन करना है। राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कारों से संबंधित स्टेटमेंट है। कर्नाटक को सबसे अधिक पुरस्कार मिले हैं जिसमें 46 राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कारों में से 14 शामिल है, बिल्कुल ठीक बात। जयपुर मुख्यालय वाले फ्रंटियर मार्केट्स को महिलाओं के नेतृत्व वाले स्टार्टअप श्रेणी से सम्मानित किया गया है, इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, ध्यान रखिएगा, सही भी है। तो सही विकल्प का चयन करेंगे, दोनों सही है, उत्तर हो जाएगा सी। 95 क्वेश्चन की बात करते हैं। वित्त वर्ष 22-23 के लिए केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर के लिए कितने बजट का प्रस्ताव जो है रखा गया है? तो 1.42 लाख करोड़ रुपीस। ठीक है, तो यहाँ से अगर हम उत्तर देखेंगे तो कौन सा हो जाएगा, बी हमारा उत्तर हो जाएगा।
उसके बाद बात करते हैं 96 क्वेश्चन की। गलत विकल्प का देखिए आपको चयन करता है। प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत खोले गए जो बैंक खाते हैं उनकी जो जमा राशि है वो 1.5 लाख करोड़ रुपए को पार कर गई है। बिल्कुल सही बात है। प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत खातों में जो कुल शेष राशि है वो दिसंबर 2021 के अंत तक 1,50,939 करोड़ रुपए दर्ज की गई है, यानी कि 1,50,939 करोड़ रुपीस दर्ज की गई है। ये भी बात ठीक है। तो यहाँ पर देखिए गलत विकल्प कोई भी नहीं है, तो डी हमारा आंसर हो जाएगा। कुछ ज्यादा ही बड़ा मैंने मार्क कर दिया है, तो डी हमारा आंसर हो जाएगा। 97 क्वेश्चन, सही विकल्प का चयन करते हैं। भारत ने 2021 में दिसंबर माह में 37.29 अरब डॉलर का माल जो है निर्यात किया है। ये बात बिल्कुल ठीक है। देखिए जो एक्सपोर्ट है ना उससे रिलेटेड डाटा को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि एक्सपोर्ट में 400 बिलियन डॉलर का आंकड़ा भारत ने हाल ही में पार किया है और ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। थोक मूल्य सूचकांक WPI पर आधारित उत्पादकों की मुद्रास्फीति में नवंबर में 14.23% पर मौजूदा श्रृंखला में अब तक उच्चतम स्तर पर ये पहुंच गई है, यानी कि प्रोड्यूसर्स इन्फ्लेशन जो कि बेस्ड होती है होलसेल प्राइस इंडेक्स पर, वो पहली बार ऑल टाइम हाई पहुंच गई है। कितनी है? 14.23% कब? नवंबर में। दोनों स्टेटमेंट देखिए ठीक है, तो आंसर जो है आपका क्या हो जाएगा? सी आपका आंसर हो जाएगा। 98 क्वेश्चन की बात करते हैं। गलत विकल्प का चयन करना है। बजट से रिलेटेड कुछ तथ्य दिए गए हैं। 18+ आयु वर्ग की 70% आबादी को पूरी तरह से टीका लगाया गया है, ये बात बिल्कुल ठीक है। पहली डोज 93% आबादी को दी गई है, ये भी बात ठीक है। जो 7% बच गए हैं वो भी टीका लगवा लीजिए, बचे रहेंगे, चौथी लहर आने वाली है। पहली डोज 91.3 करोड़ लोगों को दी गई है, ठीक है, ये वाली बात भी देखिए बिल्कुल ठीक है। दूसरी डोज ये 66.05 करोड़ लोगों को दी गई है, ये भी बात ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कोई भी आंसर इनकरेक्ट नहीं है, सारे ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑल करेक्ट आपका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं 99 की। गलत विकल्प का जो है आपको चयन करना है। सेवा क्षेत्र में 16.7 बिलियन डॉलर से अधिक का एफडीआई प्राप्त हुआ है और जो भारत में कुल एफडीआई आया है उसका लगभग 44% है। ये देखिए गलत बात है। ये तो बात ठीक है कि सेवा क्षेत्र में भी 16.7 बिलियन डॉलर का जो है एफडीआई मिला है, लेकिन दरअसल ये टोटल एफडीआई अंतर्वाह का 54% बैठता है, ठीक है। फिर सेवा निर्यात में 26.6% की वृद्धि दर्ज की गई है, ये बात ठीक है, 21.6% की वृद्धि दर्ज हुई है। फिर 21-22 में 1400 नए स्टार्टअप के साथ भारत विश्व का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम बन गया, ये बात भी बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ से देखिए प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, गलत पूछा गया है।
लास्ट का क्वेश्चन आज का देखते हैं, सही विकल्प का चयन कीजिए। भारत सरकार ने हाल ही में बेंगलुरु में ITU के एक क्षेत्रीय कार्यालय और नवाचार केंद्र की स्थापना के लिए अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन के साथ मेजबान देश समझौते पर हस्ताक्षर किए है। देखिए अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ के साथ तो भारत सरकार ने साइन किया है, ये तो बात ठीक है, लेकिन बेंगलुरु में ITU का क्षेत्रीय कार्यालय नहीं बल्कि दिल्ली में ITU, ठीक है। तो पहली स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, इसका क्या जो सही आंसर है वो है दिल्ली, ठीक है। अच्छा, दूसरी स्टेटमेंट क्या है, भारत और फ्रांस ने नीली अर्थव्यवस्था ब्लू इकोनॉमी और महासागर शासन पर अपने द्विपक्षीय आदान प्रदान को बढ़ाने के लिए एक रोड मैप पर साइन किया, ये बात बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ से देखिए क्या पूछा गया है, सही विकल्प पूछा गया है, दूसरा सही है तो बी आंसर हो जाएगा। ये देखिए हमारी आज की वीडियो थी, मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। इकोनॉमिक्स के काफी अच्छे क्वेश्चंस हमने डिस्कस किए, बहुत सारा डाटा फैक्ट्स हमने देखा, कुछ कॉन्सेप्ट्स कीवर्ड्स को भी हमने क्लियर किया। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, एक और बात, अगर आप हमारे पेड ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी डिटेल दी हुई है, ध्यान से देख लीजिएगा, कांटेक्ट कीजिए, जानकारी हासिल कीजिए और एडमिशन लीजिए, आपको जरूर मदद मिलेगी। बहुत जल्द मिलती है एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार।